Carbon and its compound. तो देखो इस चैप्टर का नाम carbon and its compound इसलिए रखा गया है क्योंकि देखो carbon का वैलेंसी होता है चार, जो कि अभी तक जितना वैलेंसी तुम लोग पढ़े हो उसमें मैक्सिमम है, ठीक है। तो हम लोग को पता है कि कोई भी एलिमेंट का वैलेंसी मैक्सिमम कितना तक जाता है, सील्ड भरने के लिए एट तक कोई भी एलिमेंट अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहता है, ठीक ना। तो अब देखो मेन है कि कोई भी एलिमेंट एक दूसरे एलिमेंट से मिलकर क्या बनाता है, कंपाउंड, ठीक। तो कोई एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से मिलकर कंपाउंड कब तब बनाएगा जब इसका वैलेंसी आठ से कम है और उसका भी आठ से कम है। मान लो जैसे किसी के पास वैलेंसी थ्री है और किसी के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, फाइव। तो सबसे पहले देखो कि वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, जो कि तो देखो कोई भी एलिमेंट है जिसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है थ्री, और कोई कोई मेटा कोई एलिमेंट है जिसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन फाइव है। तो सबसे पहले देखो कि तुम लोग को वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बारे में नहीं पता हुआ होता है, ठीक है। तो वैलेंसी क्या होता है कि देखो वैलेंसी होता है जो, जैसे मान लो कि हम अगर सोडियम का निकालें, एक मिनट एक मिनट रुक जाओ, जैसे कि हम लोग नाइट्रोजन का निकालना चाहते हैं, ठीक है, जैसे नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन का अगर हम निकालना चाहते हैं, ये कितना नंबर पे, सेवन नंबर पे, तो सेवन नंबर बीस पे अपना न्यूक्लियस हो गया, फर्स्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन्स भर गए और सेकंड वाले में फाइव भर गए, ठीक है। तो वैलेंसी निकालने के लिए हम लोग को डायरेक्ट बोल दिया जाता है कि अगर बाहर के इलेक्ट्रॉन, बाहर के सेल में अगर चार से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है तो हम लोग एट से माइनस कर देते हैं, एट से जो इलेक्ट्रॉन है माइनस कर देते हैं, तो हम लोग को आता है थ्री, यही हो जाता है उसका वैलेंसी, ठीक ना। तो बात यह है कि ये तो वैलेंसी हो गया, लेकिन जब पूछा जाए वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होगा, जि, जितना number of electron outer most cell, cell में होगा। जैसे मान लो कि इसका फाइव है तो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, फाइव। तो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया नाइट्रोजन का फाइव, और कोई एलिमेंट है उसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हो इसी तरह से। तो वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन डिफरेंट होता है, उसको ध्यान में रखना। किसी किसी केस में सेम हो जाता है। कब, जैसे कि मान लो कि अगर हम सोडियम का निकालना चाहते हैं तो सोडियम इलेवन नंबर पे होता है, ठीक है, तो वो फर्स्ट में दो रहेगा और सेकंड में एट रहेगा और थर्ड में एक ही बचेगा, तो एक इसका वैलेंसी भी हो गया और एक इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी हो गया। अब देखो हम लोग बात करेंगे ज़्यादातर carbon की इसमें, ठीक है। तो कोई भी एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से कंबाइन कब होगा, जब वो अपना ऑक्टेट पूरा करेगा साथ में। जैसे मान लो अगर हम कोई एलिमेंट बनाना चाहते हैं, NaCl हम बनाना चाहते हैं, NaCl compound बनाना चाहते हैं, NaCl compound बनाना चाहते हैं, तो ये बनेगा कैसे? देखो Na के पास कितने सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने सारे हैं, एक है यहाँ पर, मान लो कि यहाँ पर इसको हम दिखा दें कि एक इलेक्ट्रॉन है, और Cl के पास बाहर में कितने इलेक्ट्रॉन है, सेवन है, ठीक है, तभी ना उसका एट माइनस सेवन करके वन वैलेंसी आता है, तो सेवन है, तो इसको हम ऐसे क्रॉस से डिनोट करते हैं, ठीक हो गया सेवन है, ठीक। तो ये अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए क्या करेगा कि भाई सारा इसका ले लेगा, ठीक है, ये अपना पूरा करने के लिए या तो ले लेगा या तो दे देगा, जिसमें कि ये क्या करेगा कि दे देगा। जैसे मान लो देखो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको क्या करेगा, दे देगा, ठीक ना। तो उसी तरह से कंपाउंड फॉर्म्ड होता है, ठीक। अभी आगे हम लोग बताएंगे, देखो मेन है कि ये आयोनिक कंपाउंड है, इसीलिए इसमें ज़्यादा हम लोग बताएंगे नहीं। जब, जब दे देता है कोई इलेक्ट्रॉन तो पॉजिटिव चार्ज लग जाता है, और जब कोई लेता है तो निगेटिव चार्ज लग जाता है। अब देखो मान लो अब एक, एक बात आता है कि जब लेन देन इलेक्ट्रॉन का हो रहा है ना, तो वहीं से स्टार्ट होता है बॉन्डिंग। अब बॉन्डिंग जैसे कैसे स्टार्ट होगा, मान लो कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन है, ठीक, तो इसका वैलेंसी कितना है वन, तो इसके बा-, बाहर वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी है वन, इसके बाहर वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन, इसको फर्स्ट सेल में है, फर्स्ट सेल में है एक इलेक्ट्रॉन है तो फर्स्ट सेल में ना है, तो उसको ऑक्टेट करने के लिए कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन। तो ये क्या करेगा कि इससे एक ले लेगा, इससे एक ले लेगा, इसका कंप्लीट। ये क्या करेगा कि इससे ये ले लेगा, ठीक। तो यहाँ लेन देन का केस हो जाता है। तो जब लेन देन हो जाता है तो इन दोनों के बीच में क्या बन जाता है, बॉन्ड, कि भाई एक लिया है एक दिया है, तो बॉन्ड बन जाता है। तो इसी को डिन इसे ऐसे लिख देते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं क्या, सिंगल बॉन्ड, एक बॉन्ड है, ठीक। अगर हम ऑक्सीजन और टू ऑक्सीजन की बात करें, ऑक्सीजन ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन का वैलेंसी होता है दो, लेकिन वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, छः, ठीक है। अब छः होता है तो मान लो अगर इसको भी अगर हम क्रॉस से दिखाएं, इसका छः और छः हो गया। अब इसका छः है, ठीक है, इसको दो कंप्लीट करना है तो इसे मांग लेगा, ठीक है, और इसका छः है, इसको कंप्लीट करना है तो ये दो इसे मांग लेगा, ठीक। तो इसमें जो बॉन्ड फॉर्म्ड होगा वो जनरली हम ऐसे डिनोट कर देते हैं, ये क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, डबल बॉन्ड हो जाएगा, ठीक है। तो देखो जो NaCl वाला हम बता रहे थे वो NaCl कंपाउंड जो है ये आयोनिक कंपाउंड होता है। आयोनिक कंपाउंड मतलब लेन देन इलेक्ट्रॉन दे ही देता है कि भाई तू ले जा, ठीक, जिसमें कि प्लस चार्ज होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन चला गया ये माइनस होता है प्लस में, ठीक है। इसलिए उसमें ये वाला सिस्टम काम उतना अच्छा से नहीं करता है, ठीक ना। अब देखो मैंने कि ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन में कितना बॉन्ड होता है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। तो अगर कोई पूछ दे कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन में कितना single bond, double bond, triple bond, ठीक, तो आराम से बता सकते हैं, ठीक। अब आता है नाइट्रोजन टू नाइट्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन का ले लो, ठीक। तो नाइट्रोजन के बाहर कितना इलेक्ट्रॉन, पांच, अभी तुरंत बताते हैं। अब देखो पांच इलेक्ट्रॉन है तो उसी तरह से यहाँ कर दो, पांच कर दो, पांच हो गया, नहीं हुआ, छः हो गया,
छः है एक काट दीजिए।
इधर कर दो, हो गया, पांच हो गया ना, चलो ये सिंबल है काट क्रॉस करके, क्रॉस या डॉट हम दिखा सकते हैं। इसका भी देखो तीन को इधर कर दो, इधर हो गया। अब इसको कितना चाहिए, पांच इसके पास खुद है, तो इसको ऑक्टेट पूरा करने के लिए कितना चाहिए, तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए तो यह क्या करेगा, इसे तीन मांग लेगा, ठीक। और ई क्या करेगा, इससे इसका तीन ले लेगा। तब नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में कितना सारा कौन कौन बॉन्ड बन गया, ट्रिपल बॉन्ड बन गया, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड बन गया।
अब हेलो देखो, अब हाइड्रोजन हाइड्रोजन पढ़ लिए हम लोग, ऑक्सीजन ऑक्सीजन पढ़ लिए और नाइट्रोजन नाइट्रोजन पढ़ लिए, ठीक ना। अब ये तो सेम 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 एलिमेंट है ना, सेम एलिमेंट का बॉन्डिंग है। अब हम लोग अलग अलग एलिमेंट में देखेंगे कि जैसे मान लो कि अगर हम लोग कोई और कंपाउंड बना रहे हैं, जैसे जैसे तुम्हारा हो गया एन एच थ्री अमोनिया, ठीक है, इसको हमको बनाना है। तो देखो इसका हम लोग अभी क्या समझ क्या पढ़ रहे हैं, मतलब बॉन्ड स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, है बॉन्ड स्ट्रक्चर। किसी भी मान लो कोई फार्मूला दे दिया है, उसका बॉन्डिंग कैसे कैसे होगा कि कहाँ नाइट्रोजन है, कहाँ हीलियम है, मतलब कहाँ नाइट्रोजन है, कहाँ हाइड्रोजन है, कितने सारे, मतलब जितना भी एलिमेंट है वो किस किस पोजीशन में वहाँ पे है उसका इंटरनल। अब देखो कि भाई एन एच थ्री लिखा गया तो हम लोग क्या करेंगे कि एन लिख देंगे आराम से, बिना टेंशन का। इसका जितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, जितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है लिख देंगे ऐसे, एक दो तीन चार पाँच, कहीं भी दे दो, अरे हो गया, पाँच होता है, पाँच हम दे दिए, ठीक। अब हम मेरे पास एच कितना है, तीन एच है। अब तीन एच है तो एक एच इधर दे दो, एक एच इधर दे दो, एक एच उधर दे दो। अच्छा रुको, नहीं दिख रहा, बड़ा कर देता हूँ। मान लो कि हम एन लिख दिए, ठीक है। अब इसके बाहर कितने इलेक्ट्रॉन, पाँच। अब पाँच इलेक्ट्रॉन होता है तो एक यहाँ दे देते हैं, एक यहाँ दे देते हैं और यहाँ दे देते हैं एन एच। हम लोग किसका बना रहे हैं, एन एच फोर का बना रहे हैं, ठीक। अब मेरे पास एच कितना है, तीन है, ठीक है। अब नाइट्रोजन का बाहर होता है पाँच गो, तो यहाँ दे दिए पाँच। अब एच थ्री है तो एच थ्री तीन जगह दे देंगे, यहाँ हो गया और एक यहाँ दे दिए, ठीक। अब देखो ये अलग एलिमेंट है तो इसका इलेक्ट्रॉन अगर हम डॉट से दिखाए हैं तो अगला एलिमेंट जो अलग है उसको हमको क्रॉस से दिखाना होगा। डॉट और क्रॉस बताए थे, या तो डॉट से दिखाओ या तो क्रॉस से दिखाओ, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक। अब इसका हम क्रॉस से दिखा दिए ऐसे, हाइड्रोजन के बाहर कितना रहता है, एक ही रहता है। अब सबका अपना अपना हिसाब किताब कर दो कि हाइड्रोजन को कितना चाहिए, दो को चाहिए कंप्लीट होने के लिए, कहाँ से हो गया। ये हाइड्रोजन कितना चाहिए, दो को कंप्लीट हो गया, ये हाइड्रोजन को दो कंप्लीट हो गया, इसका हो गया। अब किसका बारी, नाइट्रोजन का। इसको कितना घट रहा है, तीन, खुद के पास पाँच है, तीन घट रहा है, तो एक इसका ले लेगा, एक इसका ले लेगा, एक इसका ले लेगा, हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया, ठीक है। अब देखो ये हो गया तुम्हारा डॉट स्ट्रक्चर, इसको क्या बोलते हैं, Lewis dot structure, Lewis dot structure बोलते हैं, डॉट स्ट्रक्चर बोल सकता है, ठीक ना। अब एक आता है बॉन्ड स्ट्रक्चर। बॉन्ड स्ट्रक्चर में ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है, ठीक। बॉन्ड स्ट्रक्चर में ज़्यादा दिमाग लगाना है, एच ऐसे एन लिख देंगे, मेरा एच तीन गो है, ऐसे तीन जगह इसे दे देंगे, ठीक है। हमको बॉन्ड, इससे बॉन्ड स्ट्रक्चर में चेंज करना है तो बस कुछ नहीं करेंगे, जहां इलेक्ट्रॉन लेन देन हुआ है वहां पे एक डंडा मार देंगे, जहां पे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन लेन देन हुआ एक डंडा मार देंगे, यहाँ एक डंडा मार देंगे। तो हमको बाकी इलेक्ट्रॉन से कोई मतलब नहीं, हमको बॉन्ड बनाना है। तो हमको पता चला कि ये लोग दोनों के बीच में बना कैसा, सिंगल बॉन्ड बना दिए। ये लोग दोनों के बीच बना कैसा बना, सिंगल बॉन्ड बना दिए। ये लोग दोनों के बीच में कैसा बॉन्ड बना, सिंगल बॉन्ड बना ना, सिंगल बॉन्ड बना दिए। तो ये कौन, कौन स्ट्रक्चर हो गया, बॉन्ड स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। एन एच थ्री का बॉन्ड स्ट्रक्चर हो गया। उसी तरह उसी तरह मान लो अगर हमको सी एच फोर बनाना है तो इस बार हम लोग क्या बनाते हैं, C H four mainly carbon compound. ये तो नाइट्रोजन का है ना। अब मेन है कि हमको इस चैप्टर में ज़्यादातर carbon से रिलेटेड ही कंपाउंड पढ़ना है। ये तो एक दो बस ऐसे देखने के लिए है कि भाई किस टाइप का कंपाउंड बन रहा है तो इसका स्ट्रक्चर किस टाइप का होगा। हमको जनरली सी, सी और एस से रिलेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं उसको, जिसमें हाइड्रोजन और carbon कंपाउंड हो, कंपाउंड है, उसको पढ़ना है, ठीक है। तो मान लो मेरा आज कंपाउंड है अभी इस बार सी एच फोर, तो इसका पहले हम डॉट स्ट्रक्चर बनाएंगे, उसके बाद बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाएंगे। अब देखो इसका डॉट स्ट्रक्चर बनाना है तो एक एलिमेंट जो कम एलिमेंट है वो मिडिल में रह जाएगा, ठीक है, मेन इसको मिडिल में कर दो, ठीक है, सी लिख दिए, बड़ा कर देता हूँ, सी मिडिल में हो गया। अब देखो एच कितना है, अच्छा, तो चार साइड आराम से इसे कर दिए, ठीक। अब carbon का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, carbon का भी तो वैलेंसी और वैलेंस इलेक्ट्रॉन बराबर होता है, चार इलेक्ट्रॉन। चलो तो इसका अगर मान लो, अगर हम डॉट दिखा देते हैं, दिखा दिए इसके पास ना, ठीक। अब हाइड्रोजन का कितना होता है, एक एक इलेक्ट्रॉन होता है उसके बाद, दिखा दिए। अब बताते कि सब अपना अपना हिसाब किताब करो, तो हाइड्रोजन इसको लेके चलेगा, ये हाइड्रोजन इसको लेके चलेगा, ये हाइड्रोजन इसको लेके चलेगा और ये हाइड्रोजन इसको लेके चला गया। हो गया ये लोग का काम खत्म। अब देखो carbon कैसे कंप्लीट करेगा अपना, एक इससे ले लेगा, एक इससे ले लेगा, एक इससे ले लेगा, एक इससे ले लेगा, अच्छा से गोल कर लेना, ठीक है। इसका चार और चार मांग लिया, हो गया आठ। ये हो गया डॉट स्ट्रक्चर। बॉन्ड स्ट्रक्चर में कैसे करना है, कुछ नहीं, देखना है कि एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड इधर बना है। देखो यहाँ एच इधर लिख देना है, एच इधर लिख देना है, एच इधर लिख देना है और एच इधर लिख देना, बॉन्ड स्ट्रक्चर बना देना है, सिंपल सा, ठीक है, तो बन जाएगा, ठीक है ना। अब एक बात सुनो कि ये क्या है, कोवेलेंट कंपाउंड है। ये सब क्या है, कोवेलेंट कंपाउंड है। तो कोवेलेंट कंपाउंड क्या होता है, जनरली पुअर पुअर कंडक्टर होते हैं, ठीक है ना, पुअर कंडक्टर होते हैं। स्टार्ट कर दो ना, हो जाए। देखो अब इसके आगे बात ये है कि ये सब तो था बेसिक था, ठीक है ना। अब हम लोग को पढ़ना है carbon and its compound. Carbon से रिलेटेड बहुत सारा कंपाउंड के बारे में उसका स्ट्रक्चर पढ़ना है, कैसे बनेगा बॉन्ड स्ट्रक्चर और डॉट स्ट्रक्चर, ठीक ना। तो carbon कंपाउंड को जैसे मेनली हाइड्रोकार्बन्स को दो भाग में बांट दिया गया, ठीक। तो उससे पहले वो तो बताएंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले एक बात समझना है कि carbon से ही बहुत सारा कंपाउंड क्यों बना, ठीक ना। carbon का इतना वर्टाइल नेचर क्यों होता है, ठीक है। तो carbon का इतना वर्टाइल नेचर होने का कारण है कि इसके पास एक यूनिक कैपेबिलिटी है कि किसी भी एलिमेंट से ही कंबाइन होके बना देता है, ठीक। नोबल गैस से नहीं, वो लोग मत लाना, वो लोग अपना मस्त रहता है, ठीक ना। अब देखो carbon क्या करता है कि बहुत सारा एलिमेंट से मिलके कंपाउंड आराम से बना लेता है, ठीक ना। अब एक और इस, इसके बाद होता है जिसको शायद कैटेनेशन बोलते हैं, ठीक है ना। और एक और इसके पास एक प्रॉपर्टी है सेल्फ लिंकिंग वाला, ठीक ना। अगर इसको मान लो कि अगर सिंपल समझना है तो मान लो कि carbon के पास कितना वैलेंसी है, चार है, ठीक। इसको चाहिए कितना, चार। तो या तो ये चार अलग अलग एलिमेंट से वैलेंसी लेके एक कंपाउंड बना लेगा, या कोई एक तीन गो ऐसा दो गो, दो गो जिसका एक एक वैलेंसी और एक गो जिसका दो वैलेंसी, उससे भी मिलकर कंपाउंड बना लेगा। या दो गो ऐसा कंपाउंड एलिमेंट लेगा जिसका दो दो गो वैलेंसी होगा तो इसको चार मिल गया, तब भी कंपाउंड बना लेगा। मतलब इसके पास चार गो इलेक्ट्रॉन चाहिए, बहुत तरीका से चार इलेक्ट्रॉन ले सकता है, ठीक ना। तो उसके वजह से बहुत ज़्यादा ये कंपाउंड फॉर्म कर देगा। जैसे ऑक्सीजन से कर रहा है तो मान लो कि ऑक्सीजन से करना है तो उसको सी ओ टू, carbon को चार गो चाहिए, हम्म, तो ऑक्सीजन के पास दो होता है, दो, दो गो ऑक्सीजन है तो चार गो इसको मिल गया, तो उस तरह से कंपाउंड बना लिया। तो इसके पास जो है बहुत ज़्यादा कंबाइनिंग का मैंने मतलब सेल्फ ए सॉरी क्या कहते हैं उसको, सब अलग अलग एलिमेंट से कंबाइन होने का कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक। अब दूसरा होता है सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी, जो सबसे ज़्यादा कहता है। जैसे carbon carbon का लिंक चेन बनता है कि ये carbon है ये किसी और से भी लिंक हो सकता है, ये carbon है किसी और लिंक और carbon से भी लिंक हो जाएगा, ठीक। तब तुम बताओ जब एक carbon का चार वैलेंसी होने के कारण बहुत सारा एलिमेंट से ही मिल के कंपाउंड बना सकता है, तो अगर ये एक carbon से बनाया बहुत सारा, एक carbon और ले लिया तो वो भी बहुत सारा बनाएगा, वो एक जगह एक, एक, एक इलेक्ट्रॉन का जगह छोड़ के एक और carbon को पकड़ लिया, ठीक। तो सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी की वजह से इसका बहुत ज़्यादा वर्सटाइल नेचर हो जाता है, ठीक है। अब देखो हम लोग पढ़ेंगे कि हाइड्रोकार्बन्स जो जनरली दो भाग में डिवाइड है, ठीक है। पहला सैचुरेटेड और unsaturated, saturated hydrocarbons and unsaturated, unsaturated hydrocarbon, ठीक ना। अब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्या होता है कि देखो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में मतलब कि जब भी कोई कंपाउंड बना है तो saturated compound, saturated hydrocarbon compound जो होगा उसमें सिंगल बॉन्ड होगा, ठीक है। जो भी कंपाउंड बनेगा सिंगल बॉन्ड होगा। जैसे मान लो अगर हम सी एच फोर बनाए हुए हैं, ठीक, तो इसमें सिंगल सिंगल बॉन्ड होगा ऐसे, ठीक है, ठीक, इसमें चला जाएगा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में, ठीक। अगर कहीं तुमको डबल बॉन्ड मिल गया या ट्रिपल बॉन्ड मिल गया, अब डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कैसे आएगा, जैसे डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड किसका होता है, देखो सी टू एच फोर हमको बनाना है, ठीक है, सी टू एच फोर बनाना है तो ये, ये ऐसे बनेगा, देखो इसके पास यहाँ, यहाँ डबल बॉन्ड देना होगा, ठीक है। carbon अपने अलग, अपने carbon को एक इलेक्ट्रॉन से लेन देन करके वो बना सकता है, ठीक ना, एक इलेक्ट्रॉन देके बना। जैसे देखो यहाँ, यहाँ जो है अगर मान लो इसको एक मिनट बनाते हैं तो थोड़ा सा बड़ा आप देखते हैं, सी एच फोर हम लोग बना लिए हैं, ठीक ना। एक कंपाउंड हम लोग लेते हैं सी टू एच सिक्स लेते हैं, ठीक है। तो देखो इसका कैसे बनेगा, सी सी ले लिए, इसके पास तीन को दे दें, ठीक है, तो ये बन गया क्या, सी टू एच सिक्स, ठीक। तो इसमें देखो जब carbon carbon जब बॉन्ड बना है, carbon और carbon का जब बॉन्ड बना है तो सिंगल बॉन्ड हुआ है, ठीक। क्या है कि ये तीन इलेक्ट्रॉन अपना रख लिया है और ये अपना तीन इलेक्ट्रॉन इससे मैनेज कर लिया है, एक इलेक्ट्रॉन अपने में आपस में बांट लिया है। लेकिन जब हम लोग ये बना रहे हैं सी टू एच फोर बना रहे हैं, तो यहाँ क्या हो रहा है कि इसको दो, दो हाइड्रोजन से दो बॉन्ड मिला, इसको भी दो बॉन्ड मिला, घट रहा है दोनों को दो बॉन्ड, दोनों को दो इलेक्ट्रॉन घट रहा है, तो ये आपसे में लेन देन कर देगा कि भाई दो को तुम मेरा ले लो, दो हम उसका ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड, ठीक। तो ये जो डबल बॉन्ड बनेगा, आगे पढ़ोगे ट्रिपल बॉन्ड के बारे में, वो क्या हो जाएगा, अनसेचुरेटेड, ठीक, और ये सब क्या हो जाएगा, सेचुरेटेड। तो सेचुरेटेड carbon में क्या होता है कि carbon carbon के बीच में कित-, कितना बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। अगर सिंगल बॉन्ड है carbon carbon के बीच में, बाकी से हमको नहीं देखना है। जैसे मान लो कि अगर ओ मिल गया कहीं तो ओ तो डबल बॉन्ड में होगा ही होगा, लेकिन हमको देखना किसमें है, carbon और carbon में। अब देखो क्या हो गया, सेचुरेटेड में क्या है कि एक्स्ट्रा कंपाउंड या एक्स्ट्रा हाइड्रोजन हम ऐड नहीं कर सकते हैं, ठीक ना। सेचुरेटेड में है कि एक्स्ट्रा हाइड्रोजन हम ऐड नहीं कर सकते। जैसे देखो ये सब, सब तो फुलफिल है, किसी में हम एक्स्ट्रा हाइड्रोजन ऐड नहीं कर सकते। लेकिन देखो यहाँ ये लोग लेन देन थोड़ा सा गड़बड़ किया है, दो दो इलेक्ट्रॉन लेन देन किया है। ये लोग चाहता तो एक इलेक्ट्रॉन लेन देन से कंपाउंड बन सकता है। तो क्या करेगा कि मान लो इसमें हम एक्स्ट्रा हाइड्रोजन ऐड कर सकते हैं, एक्स्ट्रा एच टू ऐड कर देंगे, तो एक्स्ट्रा एच टू जब एच टू जब ऐड कर देंगे तो ये जो दो गो इलेक्ट्रॉन का लेन देन किया है वो एक ही इलेक्ट्रॉन करेगा, वो एक इधर दे देगा और एक इधर दे देगा, दे देगा कि नहीं, हो गया मेंटेन। तो जब ये वाला कंपाउंड में अनसेचुरेटेड carbon में हाइड्रोजन ऐड कर देते हैं तो कौन कंपाउंड बन जाता है, सेचुरेटेड बन जाता है, ठीक है। तो सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड पहचानने का क्या तरीका है कि भाई देखेंगे पहला कि सिंगल बॉन्ड है, ऐसी पहचाना जाएगा। दूसरा कि ज़्यादा किच किच हुआ तो इसके अगर डेफिनेशन बोलना है तो बोल देना कि नो मोर हाइड्रोजन और any, any element were added. इसमें आप कोई ऐड ही नहीं कर सकते हैं, पकड़ के हटाना होगा किसी को, तब ना उसके जगह पर डालेंगे, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक ना। अब देखो सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड के अंदर भी है, अल्केन है, अल्कीन है, अल्काइन है, ठीक है। तीन कंपाउंड होते हैं, अल्केन, अल्कीन, अल्काइन। देखो अब है सेचुरेटेड में एक ही होता है अल्केन, और अनसेचुरेटेड में होता है अल्कीन और अल्काइन। अब हम लोग पढ़ेंगे सेचुरेटेड carbon कंपाउंड, ठीक है। पहले बता सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड दो तरह का होता है। तो सेचुरेटेड में एक आता है जिसका नाम है अल्केन, ठीक है। तो अल्केन क्या है, तो अल्केन हम किसको बोलेंगे, अल्केन बोलेंगे ग्रुप ऑफ हाइड्रोकार्बन, ठीक ना, जो एक सटीक फॉर्मूला पे सेट हो, ठीक है। जैसे कि इसका एक फॉर्मूला दे दिया, सटीक फॉर्मूला पे सेट होने की डेफिनेशन नहीं है, ठीक ना। अल्केन क्या होता है, देखो सी एन और H two N plus two, ठीक है। यहाँ पे एन वन से स्टार्ट हो जाता है, N equal to one two three, और जितना लेना है तुम ले सकते हो, ठीक है। अब देखो ये फॉर्मूला होता है C N H two N plus two. अगर इसको वर्बली याद करना है तो जितना carbon है, जितना नंबर ऑफ carbon है, हाइड्रोजन उससे डबल से दो ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, उसके डबल से दो ज़्यादा होना चाहिए। यानी कि देखो अगर कोई भी carbon कंपाउंड बनाना है तो मान लो कि अगर हम सी टू लिखे हैं, एन के जगह पर यहाँ टू रखे हैं, ठीक, तो एच के जगह पर क्या रखना होगा, दो का डबल और प्लस दो, तो कितना रखना होगा, दो दूनी के चार और छः, तो क्या हो गया, अल्केन हो गया। इस पे जितना सारा क-, carbon कंपाउंड सेट हो जाएगा सब कौन ग्रुप में आ जाएगा, अल्केन के ग्रुप में आ जाएगा, ठीक। और अनसेचुरेटेड वाले क्या होते हैं, देखो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में क्या होते हैं कि देखो अनसेचुरेटेड वाले में दो गो आता है, एक आता है अल्कीन और दूसरा है अल्काइन, ठीक है, एक आता है अल्कीन और दूसरा अल्काइन। तो अल्कीन का भी एक फॉर्मूला सेट है, ठीक है, अल्कीन का भी एक फॉर्मूला सेट है। इसका सिंपल सा है C N H two N है, C N H two N, जितना नंबर ऑफ carbon है हाइड्रोजन उसका डबल होगा, जितना नंबर ऑफ carbon है हाइड्रोजन उसका डबल होगा। यानी कि अगर इसका एग्जांपल देना चाहें तो अगर हम सी फाइव लिखे हैं तो एच हमको कितना लिखना होगा, टेन। सी फाइव लिखे हैं तो एच कितना लिखना होगा, टेन। तो ये जो कंपाउंड है किस ग्रुप का है, अल्कीन के ग्रुप का है, ठीक है। ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस खाली सेटअप करना है कि जिस फॉर्मूला पे सेट हुआ, जैसे कोई कंपाउंड लिख के दे दिया कि मान लो ये है तुम्हारा C, C five H twelve है, तो ये कौन सा कंपाउंड है, अल्केन है, अल्कीन है, अल्काइन है। तो तुम देखोगे कि यहाँ फाइव है, फिर पाँच का डबल किए तो दस, एक्स्ट्रा टू ऐड हुआ, ठीक है। तो कितना हो गया, ये किस पे सेट कर गया, अल्केन पे। तो ये कंपाउंड का क्या नाम है, अल्केन है, ठीक है। अब देखो अनसेचुरेटेड में क्या है कि अल्कीन को बताएं जो है C N H two N, ठीक है, तो ये कितना हो गया, फाइव के जगह फाइव, फाइव अगर रखे हैं carbon की जगह पे तो टेन कर दिए, ठीक ना। अब देखो मेन है कि ये अल्काइन के बारे में आते हैं, अब नेट अल्काइन के बारे में आते हैं। तो अल्काइन क्या है, अल्काइन क्या है, अब देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है कि C N H two N, रुको एक मिनट, इसका क्या है C N H two N minus two है, C N H two N minus two है, मतलब जितना carbon है उसके डबल से दो कम ही रहेगा हाइड्रोजन। मतलब देखो साइड में आराम से बताते हूँ, फॉर्मूला क्या है अल्काइन का, C N H two N minus two, यानी कि अगर हम सी के जगह पर थ्री रखें, सी की जगह पर अगर हम यहाँ, अरे एन के जगह पर, सॉरी एन के जगह पर हम टू थ्री कुछ भी रखें तो थ्री रखें तो कितना आ जाएगा यहाँ, थ्री टू सिक्स कितना हो जाएगा, फोर हो गया, ठीक। तो ये कि-, किसमें चला गया,
अल्काइन।
अल्काइन में चला गया। तो उसी तरह से दो तीन सारे कंपाउंड दे दिया जाएगा जिसमें carbon, नंबर ऑफ carbon और नंबर ऑफ हाइड्रोजन को एनालाइज करके तुमको बताना होगा कि वो अल्केन ग्रुप का है कि अल्कीन ग्रुप का है कि अल्काइन ग्रुप का है, ठीक है। अब मेन बात यह है कि देखो अब हमको बनाना पड़ेगा बॉन्ड स्ट्रक्चर। ये तो बच्चे ऐसा हो गया कि भाई बस दिया हुआ है जिस पे सेट हो गया वो अल्कीन है, ये अल्काइन है, ये अल्कीन है, ठीक है। देखो मेन है कि बताएं तुमको कि फॉर्मूला पे सेटअप रहेगा, तुम सेट करके बता दो कि अल्केन है, ये अल्कीन है, अल्काइन है, इतना से काम नहीं चलने वाला है, ठीक है। तो बात तुमको पहले ये होगा कि पहले तुमको कोई फॉर्मूला को पहचानना होगा। जैसे मान लो अगर तुम्हारा यही लिखा हुआ है, ठीक, तो सबसे पहले तुमको पहचानना होगा कि इसका क्या है, मतलब ये कौन सा कंपाउंड है, अल्केन है कि अल्कीन है कि अल्काइन है, ठीक है। अब हम पहचान लिए कि भाई मेरा जो है ये अल्काइन है, ठीक। तो हमको याद रखना पड़ेगा कि अल्केन का जब भी कंपाउंड बनाएंगे carbon और carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड रहेगा हमेशा, हमेशा क्या रहेगा, सिंगल बॉन्ड, क्योंकि हम कौन सा कंपाउंड बना रहे हैं, सेचुरेटेड कंपाउंड बना रहे हैं, ठीक है। और अगर ये फॉर्मूला सेटअप किया है किस पे, अल्काइन पे, तो अल्कीन जो होता है वो डबल बॉन्ड वाले होता है। carbon का जो चेन बनेगा, carbon का चेन अभी बनाए थे कहीं पे, carbon carbon carbon, ठीक है। तो carbon का जब चेन बनेगा तो कहीं एक जगह डबल बॉन्ड रहेगा, कहीं एक जगह डबल बॉन्ड रहेगा, तो वो किस पे चला जाएगा, अल्कीन पे। और कहीं एक जगह ट्रिपल बॉन्ड लगाना पड़ा तो ये किस पे चला जाएगा, अल्काइन पे। चलो इसका अगर हम बना के देखते हैं बॉन्ड स्ट्रक्चर, बॉन्ड स्ट्रक्चर अब मेन है डॉट स्ट्रक्चर हम लोग बनाएंगे नहीं, ठीक है। डॉट स्ट्रक्चर हम लोग बनाएंगे नहीं, क्या है कि डॉट स्ट्रक्चर थोड़ा सा बच्चा टाइप का हो गया कि भाई इलेक्ट्रॉन दिए गोल गोल किए, ठीक। अब हम लोग थोड़ा सा सीनियर जैसा पढ़ेंगे कि डायरेक्ट बॉन्ड स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। अब देखो मेन है सी थ्री एच फोर, तो सी तीन गो ऐसे बना दो, ठीक है। अब एक ट्रिक देखो, सिंपल सा ट्रिक है, अगर हमको बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाना है और हम पहचान लिए कि ये किसका कंपाउंड है, अल्काइन का है, ठीक है, किसका कंपाउंड है, अल्काइन का है। तो अल्काइन का कंपाउंड है तो हमको पता चला कि एक जगह का कितना बॉन्ड रहेगा, तीन बॉन्ड रहेगा। आंख बंद करके कहीं भी तीन बॉन्ड ऐसे डाल देंगे, तीन बॉन्ड डाल दिए। अब हाइड्रोजन मेंटेन करो, हाइड्रोजन कितना सारा देना है, चार हाइड्रोजन देना है। तो ये तीन को यहाँ से ले लिया तो इसको कितना देना होगा, एक देना होगा। ये देखो इससे लिंक होगा एक बॉन्ड से, तो तीन गो इसको और चार गो मिल गया, तीन गो इधर से एक इधर से चार इसको मिल गया, तो इसको और कुछ चाहिए नहीं चाहिए, इसको चाहिए तीन गो, तो एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर दे दो और एक हाइड्रोजन इधर। देखो मेंटेन हो गया कि नहीं, तीन carbon और चार हाइड्रोजन हो गया। तो ये किसका बॉन्ड स्ट्रक्चर बन गया, अल्काइन का, अल्काइन का बॉन्ड स्ट्रक्चर बन गया। उसी तरह से अल्कीन का होता है और फिर अल्कीन का होता है, ठीक ना। अब मेन देखो, अब बहुत सारा हम लोग स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, ठीक ना, डिफरेंट डिफरेंट सब फॉर्मूला पे, जिससे हम बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है। तो अब आगे का वीडियो नेक्स्ट में, ठीक है। अब नेक्स्ट का वीडियो आपको अगले अगले वीडियो में मिल जाएगा। आज का हमारा टॉपिक है अनसेचुरेटेड एंड अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। पिछले वीडियो में हम लोग सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड का जो पार्ट्स होता है अल्केन और अल्कीन और अल्काइन पढ़े थे। अब हम लोग उसके आगे के देखेंगे। तो हम लोग पढ़े थे कि अल्केन जो है, अल्केन जो फॉर्म, अल्केन का जो फॉर्मूला होता है वो C N H two N plus two होता है, जो कि सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। और नेक्स्ट हमारा आता है अल्कीन, जिसका फॉर्मूला होता है C N H two N, ठीक, जो कि अनसेचुरेटेड है। और इसी के साथ एक और आता है अल्काइन, जो कि होता है उसका C N H two N minus two, ठीक है। तो हम लोग इसका कुछ कुछ स्ट्रक्चर बना चुके थे, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग एक नोमेनक्लेचर देंगे, नोमेनक्लेचर करेंगे। जैसे कोई भी कंपाउंड्स है जो इस फॉर्मूला पे सेट है, जैसे कि सी टू एच सिक्स है, किस पे सेट है, अल्केन पे। तो ये जो इस फॉर्मूला पे सेट होगा उसका नाम और उसका ग्रुप जो है वो अल्केन ग्रुप का होगा। जो भी carbon कंपाउंड जो है, हाइड्रोकार्बन कंपाउंड इस फॉर्मूला पे सेट होगा उसका ना, वो अल्केन के ग्रुप का होगा, लेकिन उसका नाम क्या होगा ये हम लोग अभी नहीं जानते हैं। बस हमको पता चलेगा कि अल्केन ग्रुप का होगा और ये सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा। और जो भी ये दोनों फॉर्मूला पे सेट करेगा, जो भी कंपाउंड्स ये दोनों फॉर्मूला पे सेट, जैसे C five, C five H ten है जो कि अल्केन पे सेट किया, अल्कीन पे, ये, ये किस ग्रुप का होगा ये हम लोग जान सकते हैं कि अल्कीन ग्रुप का है, अल्कीन किसका ग्रुप का है, अनसेचुरेटेड का है। तो अनसेचुरेटेड होगा ये हम जान सकते हैं, लेकिन इसका प्रॉपर हम लोग नाम नहीं बता सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, नोमेनक्लेचर पढ़ेंगे, ठीक है।
देखो जो भी हम लोग का carbon कंपाउंड्स का जो नोमेनक्लेचर होगा, जो हम नाम बोलेंगे वो तो ग्रुप से तुम लोग डिफाइन कर लोगे, ठीक है ना, लेकिन उसका नाम जो असली डिपेंड किस पे करेगा, उसके नंबर ऑफ carbon पे, कि उसका कितना नंबर ऑफ carbon है। जैसे मान लो कि अगर हम लिखें सी एच फोर लिखें, ठीक है, तो इसमें नंबर ऑफ carbon कितना है, वन है। अगर हम C H two H six लिखें तो इसमें नंबर ऑफ carbon टू है, ठीक है। तो यही नंबर ऑफ carbon बताएगा कि इसका नाम क्या है और इसका ग्रुप उसके साथ इंक्लूडेड होगा। जैसे कि मान लो अगर इसके पास नंबर ऑफ carbon वन है, ठीक है, तो वन को हम लोग क्या बोलते हैं, मिथ बोलते हैं, ठीक है, मिथ बोलते हैं, ठीक। अब ये ग्रुप हमको पता करना है कि ये कौन सा ग्रुप का है, अल्केन ग्रुप का है, अल्केन ग्रुप का है, तो इसका पीछे का तीन सौ तीन वर्ड उठा के यहाँ रख देना है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इस कंपाउंड का सी एच फोर का नाम क्या हो जाएगा, मीथेन, ठीक है। तो हमको नंबर ऑफ carbon पे नाम पता चल जाएगा। जैसे कि एक carbon को मिथ बोलते हैं, दो को इथ, तीन को प्रोप, चार को ब्यूट बोलते हैं। तो उसका एक टेबल है, उसको याद करना पड़ेगा। जैसे देखो अभी हम बोले कि मान लो सी टू एच सिक्स है, सी टू एच सिक्स है, तो carbon का नंबर, नंबर ऑफ carbon कितना है, दो, और दो को क्या बोलते हैं, इथ बोलते हैं। रुक, जैसे मेरा एक कंपाउंड है सी टू एच सिक्स, तो हमको कोई भी कंपाउंड का नोमेनक्लेचर करने के लिए, उसका नाम पता करने के लिए सबसे पहले हमको फाइंड करना है कि ये कौन से ग्रुप का है। तो ये किस फॉर्मूला पे सेट किया, C N H two N plus two पे सेट किया है, ठीक है। यानी कि है कौन सा ग्रुप का, तो अल्केन ग्रुप का। हमको पता चल गया कि कौन से ग्रुप का है, अल्केन ग्रुप का है। तो इसका पीछे वाला तीन उठा के ला कर रख दो, रख दिए A N E, A N E ला कर रख दिए। अब नंबर ऑफ carbon कितना है, दो, दो को क्या बोलते हैं, इथ बोलते हैं, तो यहां लिख देंगे ऐसे इथ। इसका नाम क्या हो जाएगा, इथेन। क्या नाम हो जाएगा, इथेन। तो कोई भी कंपाउंड्स का फॉर्मूला से हम उसका नाम निकाल दिए, ठीक। अगर बैक गियर लगाना होगा, इथेन का निकालना होगा, तो सीधा समझेंगे कि भाई ए एन ई है, मतलब कौन सा ग्रुप बनाना है हमको, अल्केन का ग्रुप बनाना है।
एल्केन।
किस फॉर्मूला पे सेट करेगा, C N H two N plus two, ठीक। और इथ बोल दिया मतलब नंबर ऑफ carbon कितना, दो, तो एन के जगह पर कितना पुट करेंगे, दो, तो कितना हो जाएगा, C two, C two H six हो जाएगा यहाँ पे। तो नाम से हम लोग फॉर्मूला बना सकते हैं और फॉर्मूला से हम लोग उसका नाम लिख सकते हैं, बशर्ते हमको नंबर ऑफ carbon को क्या बोलते हैं वो हमको पता होना चाहिए। जैसे देखो एक carbon के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, मिथ, दो के लिए इथ, और थ्री तीन के लिए प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, और पांच के लिए प्रॉप, ठीक है। देखो एक रहेगा तो मिथ बोलेंगे, दो रहेगा तो इथ बोलेंगे, तीन carbon रहा तो प्रॉप बोलेंगे, चार carbon रहा तो ब्यूट बोलेंगे, ठीक है, और पांच carbon रहा तो प्रॉप बोलेंगे, और छह रहा तो हेक्स बोलेंगे।
ठीक है, और आठ सब आगे भी इतना काफ़ी है, ठीक है, नॉमेनक्लेचर के लिए इतना काफ़ी है। अब देखो मान लो कि जैसे हम कोई लिख, कुछ लिखते हैं, अभी हम लोग अल्केन ग्रुप का नाम बना रहे हैं, ठीक है, अल्कीन और अल्काइन अभी इसके आगे देखेंगे। अगर अल्केन अच्छे से समझ में आ जाएगा तो अल्कीन और अल्काइन भी सेम टाइप से, बस लास्ट में ई एन ई लगाना है, किसी में वाई एन ई लगाना है, जिस फॉर्मूला पे वो। देखो यहाँ तो पहला carbon के लिए हम लोग मिथ यूज करेंगे, सेकंड के लिए इथ, थर्ड के लिए प्रोप और चार के लिए ब्यूट। और सॉरी यहाँ पाँच का पेंट होता है, यहाँ प्रॉफिट से लिखा गया पेंट होता है। पांच carbon के लिए हम क्या यूज करेंगे, पेंट, ठीक है। अब देखो कि हमको कोई लिख के दे दिया, अभी लिख दिया सी थ्री एच कितना हो गया, एट लिख दिया। इस कंपाउंड का नाम क्या होगा, इस कंपाउंड का नाम क्या होगा, तो सोचो क्या नाम होगा।
प्रॉप से होगा।
नंबर ऑफ carbon कितना, तीन। नंबर ऑफ carbon कितना, लेकिन तीन, तो पकड़ेंगे किसको, प्रॉप को, तो लिख देंगे प्रॉप। कौन सा ग्रुप है, कौन सा फॉर्मूला पे सेट किया, C N H two N plus two पे, क्या है, अल्केन है, क्या है, अल्केन है। ए एन ई उठा के यहां रख दो, हो गया प्रोपेन, ठीक है। कोई तुमसे पूछे कि भाई ब्यूटेन बना के दिखाओ, ब्यूटेन का फॉर्मूला लिख के दिखाओ, तो ब्यूटेन का फॉर्मूला हम लोग कैसे लिखेंगे, हम लोग समझेंगे भाई ए एन ई मतलब अल्केन ग्रुप है, फॉर्मूला कौन सा, C N H two N plus two का, ब्यूट मतलब नंबर ऑफ carbon कितना रखना है, चार रखना है, तो इसी पे चार रख दो तो carbon कितना हो जाएगा, चार, और चार दूनी का आठ और दो दस, तो किसका फॉर्मूला हो गया, ब्यूटेन का फॉर्मूला हो गया, ठीक है। तो हम लोग इसी तरह से नंबर ऑफ carbon के हिसाब को देख के हम लोग उसका नाम दे सकते हैं, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग क्या, देखो अल्केन का हम लोग पढ़ लिए, ठीक है। अब अल्केन के साथ साथ हम लोग अब नेक्स्ट चलेंगे अल्कीन के बारे में, ठीक है। तो हम लोग चलेंगे अब अल्कीन में, जो कि हमारा अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, अल्कीन में चले, ठीक है। अब देखो अल्कीन का फॉर्मूला हमको पता है C N H two N, इसका डायरेक्ट सीधा सा फॉर्मूला आता है कि जितना carbon है उसका डबल हाइड्रोजन है, ठीक है। तो इसमें भी कुछ नहीं करना, इसमें भी नंबर ऑफ carbon देखना है और मिथ, इथ, प्रॉप, बोट, ब्यूट जो भी है उसका यूज करना है। जैसे मान लो कि एक हम अल्कीन लिखना है, देखो अब फॉर्मूला तुमको पता है तो तुम खुद से कंपाउंड बना सकते हो, अल्कीन का कंपाउंड खुद से बना सकते हो। जैसे देखो नंबर ऑफ carbon का डबल रखना है हाइड्रोजन, तो अगर हम सी टू रखेंगे तो एच कितना रखना होगा, फोर। अगर हम सी थ्री रखें तो एच कितना रखना होगा, सिक्स। तो इस तरह से अगर फॉर्मूला तुमको याद है तो अल्कीन का कंपाउंड तुम खुद से बना सकते हो। अब देखो हम इसका नोमेनक्लेचर के बारे में बात कर रहे हैं, इसका नाम क्या होगा, ठीक। अब सीधा से बताओ कि इसके पास नंबर ऑफ carbon कितना है, दो। दो को क्या बोलते हैं, इथ बोलते हैं। दो को क्या बोलते हैं, इथ बोलते हैं। अब इथ बोलते हैं तो देखो ये कौन सा ग्रुप है, अल्कीन का ग्रुप है। अल्कीन का ग्रुप था तो उसका ए नहीं उठा के लाए थे, अल्कीन है तो इसका ई नहीं उठा के लाएंगे तो ई हो जाएगा इथीन हो जाएगा। इसका नाम क्या हो जाएगा, इथीन हो जाएगा। इसका बात करो तो ये क्या है, carbon, नंबर ऑफ carbon कितना है इसमें, तीन है, ठीक है। तो तीन का नंबर ऑफ carbon है तो इसके लिए कौन सा यूज करेंगे, प्रॉप। और कौन सा ग्रुप है भाई, तो ई एन ई क्या हो जाएगा? प्रोपीन। प्रोपीन हो गया, ठीक। तो नॉमेनक्लेचर बहुत आसान चीज है, ज्यादा दिमाग ही नहीं लगाना है। पहले देखना है नंबर ऑफ कार्बन्स, जिससे तुमको आगे का पार्ट मिल जाएगा। नंबर ऑफ कार्बन्स से तुमको आगे का पार्ट मिल जाएगा कि दो है तो आगे का इथ लगाना है कि मिथ लगाना है कि प्रोप लगाना है कि ब्यूट लगाना है, ठीक है। नंबर ऑफ कार्बन से हम लोग आगे का पार्ट मिल जाएगा। और जिस फॉर्मूला पे वो सेटअप है, जिस फॉर्मूला पे वो सेट है, two N plus N plus two N plus two पे है कि टू एन माइनस टू है या टू एन है, ठीक है। अल्केन पे सेट है कि अल्कीन पे सेट है कि अल्काइन पे सेट है, तो उसी का लास्ट वाला उठा के रख देना है। जैसे हम लोग अल्केन में ए नहीं रखे थे, ठीक है, अल्कीन में ई नहीं रखे हैं, ठीक। अब हम लोग चलते हैं अल्काइन में, इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, आराम से बना लोगे, सेम है। अब नेक्स्ट हम लोग चलेंगे अल्काइन में, ठीक है। इसका क्या है, वाई एन ई। इसका क्या फॉर्मूला आता है हम लोग को याद होना चाहिए, C N H two N minus two, C N H two N minus two. हम लोग एक कंपाउंड बनाते हैं, खुद से भी बना सकते हो इसके नाम पे, जैसे फॉर्मूला पे सेट करके बना दो, लिख दो सी टू लिख दो, सी टू एच कितना हो जाएगा, सी to H two हो जाएगा, सी to H two हो जाएगा।
Four two two H two
इसका नाम क्या होगा,
दो का
सीधा सा बात है, नंबर ऑफ carbon कितना है,
हाँ two two number of carbon two
Ethane ethane
इथ यूज कर देंगे।
E Y N E
कौन पार्टी है, वाई एन ई का पार्टी है भाई, ethyne
ethane sorry
नाम बता
हो गया। देखो तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इथाइन हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह अगर तुमको एक carbon दे दे सी थ्री, यहाँ पे एन के जगह पर कितना पुट करें, थ्री पुट कर दे, तो कितना हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स और
six two minus four four
C three H four हो गया, ठीक। तो इसका नाम क्या होगा,
propene
C three पे आए तो प्रॉप हो जाएगा फिर नहीं
प्रोपाइन, वाई एन ई लगाना है ना, प्रोपाइन हो जाएगा, ठीक है, प्रोपाइन हो जाएगा। अब देखो सीधा सा बात है, अब हम लोग देखो कोई भी फॉर्मूला से उसका नाम लिखने सीख गए, अब नाम से फॉर्मूला लिखते हैं, ठीक है। नाम से फॉर्मूला मतलब मान लो एक तुमको क्यों कोई क्वेश्चन दे दिया, ब्यूटीन दे दिया, क्या दे दिया, ब्यूटीन दे दिया, तो ब्यूट मतलब नंबर ऑफ carbon कितना, पांच
ब्यूटीन पाँच पाँच चार चार
चार चार चार।
नहीं चार होता है, ठीक है। ब्यूटीन मतलब नंबर ऑफ carbon कितना, चार, और ई एन ई मतलब कौन सा फॉर्मूला पे सेट रहेगा, C N H two N पे, तो पुट कर दो सी चार H eight, C four H eight, ठीक है, आराम से बना लिए, ठीक।
एच टू एन
तो नेम से हम लोग <clears throat> फॉर्मूला बना सकते हैं, फॉर्मूला से उसका नाम आराम से दे सकते हैं, ठीक है। अब इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे इसका स्ट्रक्चर, ठीक है। अब जो जितने सारे हम लोग कंपाउंड पढ़े हैं, अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, उसका बॉन्ड स्ट्रक्चर कैसा बनेगा भैया। देखो तो हम लोग अल्केन का सारा कंपाउंड्स पढ़ लिए, उसका नॉमेनक्लेचर पढ़ लिए कि उसको किस नाम से बोलेंगे, नाम से फॉर्मूला बना लिए। अब हम लोग देखो, अब हम लोग जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर जो है कोई कंपाउंड, तो देखो अल्केन का जो हम लोग एक मान लो कंपाउंड बना रहे हैं, मतलब उसका स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं, तो जरूरी नहीं है कि उसका स्ट्रक्चर एक ही तरह से बने, डिफरेंट भी बन सकता है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ देखो, जैसे मान लो हम लिखे हैं ब्यूटेन लिखना है, हम लोग देखते हैं जैसे कोई ब्यूटेन है, मतलब कोई ब्यूटेन है, इसका हम लोग बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ब्यूटेन का बॉन्ड स्ट्रक्चर किससे बनाएंगे, carbon का कितना है, चार है, तो ऐसे लिख दिया भाई, नंबर ऑफ carbon कितना हो गया, चार, ठीक है। हाइड्रोजन कितना है, दस है, तो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। पहले लोग देखो, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि कौन सा कंपाउंड है। ब्यूटेन है यानी कि अल्केन है, अल्केन है तो कहीं भी डबल बॉन्ड आने वाला नहीं है, सिंगल बॉन्ड आराम से लगा देंगे, ठीक है।
हम्म। नहीं है।
ये carbon को एक बॉन्ड मिल गया है, carbon को चाहिए कितना बॉन्ड, चार बॉन्ड चाहिए, एक बॉन्ड मिल चुका है तो कितना हाइड्रोजन ले लेगा, तीन हाइड्रोजन लेगा ना, तब ना चार होगा,
चार।
हम्म।
ठीक है। अब इसको देखो, इस carbon को एक इधर से एक इधर से मिल चुका है तो कितना हाइड्रोजन लेगा ये,
दो।
दो।
इसको भी दो को मिल गया तो कितना लेगा, और इसको एक इधर से मिला तो तीन लेगा।
दो। तीन लेगा।
अब काउंट करो तो तीन इधर, तीन इधर और चार इधर, छः चार दस हो गया इसका स्ट्रक्चर।
दस।
अब जरूरी थोड़ी है कि इसका यही बनेगा वो बॉन्ड स्ट्रक्चर, कोई, कोई आया, कोई आके ऐसे कर देगा, कहेगा कि देखो ऐसे बना देगा, ऐसे बना देगा और कहेगा देखो इसके पास एक बॉन्ड है तो यहाँ एच, यहाँ एच और यहाँ एच दे दिया, इसका भी चार कंप्लीट, इसका भी कंप्लीट। देखो इसके पास कितना बॉन्ड मिला हुआ है, एक दो तीन मिला हुआ है, एक ही चाहिए उसको, यहाँ तीन ही ले लेगा, एक इसका है और ये तीन यहाँ ले लिया, ठीक है। देखो तो कंप्लीट हो गया।
हाँ।
हाँ।
हाँ,
तीन तीन छः
हाँ।
तो
तीन
हो गया।
तुम्हारा इस फॉर्मूला का वो दो गो स्ट्रक्चर बना दिया, बोला कि ये भी स्ट्रक्चर है, ये भी स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो एक फॉर्मूला का अलग-अलग स्ट्रक्चर बन सकता है, इसी को हम लोग बोलते हैं स्ट्रक्चर आइसोमर, स्ट्रक्चरल आइसोमर, जिसमें कि फॉर्मूला सेम है लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट हो सकता है, इसमें स्ट्रक्चर डिफरेंट हो सकता है, ठीक ना।
दो करेगा।
जितना ज़्यादा carbon बढ़ेगा स्ट्रक्चर उतना डिफरेंट डिफरेंट होते जाएगा। मतलब इसमें ब्यूटेन में हम लोग दो बनाए हैं, ठीक है, आगे पेंटेन हो जाएगा तो उसमें और ज़्यादा होगा। कभी जैसे देखो अभी carbon इसके ऊपर है, ठीक है, तो कोई आएगा और नीचे लगा देगा, इसको उठा के यहाँ रख देगा और इसको उधर कर देगा, तो ये काउंट नहीं होगा, ये काउंट नहीं होगा। अभी थोड़ा देर बाद हम क्लियर बता देंगे कि देखो किसको काउंट करना है और किसको काउंट नहीं करना है। अब हम लोग एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, पेंटेन का एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। पेंटेन कितना हो गया, सी फाइव एच ट्वेल्व हो गया ना। पेंटेन का हम लोग एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो इसका तो पहला लीनियर बनेगा, देखो
एल्केन है इसमें ना।
अल्केन है तो सिंगल बॉन्ड मार दिए, डायरेक्ट यहाँ कर दो, दो दे दो इधर,
तीन इधर दे दीजिए। दो इधर। दो।
समझ में आ रहा है ना, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना इसमें, बस इसी लिख देना है, चार चार बॉन्ड देख देख के हो गया।
हाँ।
ये हो गया पेंटेन का, ठीक। पहला सीधा है तो इसको चेन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, चेन। स्ट्रक्चरल आइसोमर बहुत तरह से होता है, जैसे कोई ब्रांच निकल गया, ठीक, कोई सर्कल बना दिया, गोल हो गया, ठीक है, तो उसको रिंग बोलेंगे। तो ये क-, कैसा आइसोमर है, चेन आइसोमर, ठीक। पहला मान लो ये बन गया। दूसरा अगर एक और तरीका से बनाना चाहे तो यहाँ आ जाओ, ऐसे कर दिए। एक एक चीज देखो, जैसे इसको हम डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं, इस, इस सी के पास, इस carbon के पास कितना हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन है, तो इस carbon के पास तीन हाइड्रोजन है, तो इसको हम ऐसे सी एच थ्री लिख सकते हैं। फिर सिंगल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड लगा देंगे। फिर इस, इस carbon के पास कितना हाइड्रोजन है, दो, तो इसको सी एच टू लिख सकते हैं, ठीक है। और इस carbon के बाद कितना हाइड्रोजन है, तो इसको सी एच टू लिख सकते हैं, ठीक।
दो।
इस carbon के पास कितना है, इसको भी सी एच टू, यहाँ सी एच थ्री। काउंट करके देखो, पाँच carbon हो गया और कितना, बारह तुम्हारा हाइड्रोजन हो गया, ठीक। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा बार बार इसे बॉन्ड देने का जरूरत नहीं है, ठीक। कहीं हम लोग आइसोमर बना रहे हैं, अगर ज़्यादा आइसोमर बनने लगेगा तो बहुत ज़्यादा टाइम ले लेगा हम लोग को ऐसे बनाते बनाते, ठीक है। तो हम लोग इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब देखो, अगर हम इसको लिखना चाहें तो ये कितना carbon, कितना हाइड्रोजन लेगा, एक बॉन्ड ले लिया तो एक तीन लेगा यहाँ, ये दो ले लिया तो यहाँ कितना लेगा, दो, ये तीन बॉन्ड ले चुका है तो कितना carbon लेगा, एक, एक बॉन्ड लिया तो कितना carbon लेगा, अरे carbon सॉरी हाइड्रोजन, ये कितना लेगा, तीन।
हाँ। दो। तीन।
पहला स्ट्रक्चर लीनियर तुम्हारा जो भी मतलब चेन, चेन बना हुआ है, ये ब्रांच निकल गया, ठीक है, ब्रांच। ये सब कितना क्या पढ़ रहे हम लोग, स्ट्रक्चरल आइसोमर पढ़ रहे हैं, स्ट्रक्चरल आइसोमर पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो दूसरा मेरा यहाँ बन गया। अब एक और इससे क्या बनेगा, एक और हम बनाते हैं, एक और कोई ऐसे किया कि देखो पहले carbon सेपरेट करना चाहिए, इसे कर दिया, ठीक है। अब बांट दो, इसको एक बॉन्ड मिलाते हैं यहाँ तीन दे देंगे, इसको भी एक मिलाते हैं इसको तीन दे देंगे, और इसको भी एक बॉन्ड मिलाते हैं यहाँ तीन दे देंगे, ठीक है, यहाँ दो और यहाँ दो, ठीक है ना। अब ध्यान से देखना, इसमें भी ब्रांच बना हुआ है, इसमें भी ब्रांच बना हुआ है, ठीक है ना। तो अब अलग अलग दिख रहा है तो सब कोई गिन देगा भाई, तुम लोग गिन दोगे कि देखो एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, इसी तरह से बहुत ज्यादा गिन देगा। देखो इसमें और इसमें फर्क क्या है, ठीक, देखना, ठीक है ना, इधर, हाँ ठीक है। देखो ये दोनों जो है इस एक ही है, ये दोनों जो है एक ही है, दोनों स्ट्रक्चर एक ही। हम लोग देखो नंबर ऑफ carbon ऐसे देखते हैं, हम लोग काउंटिंग करते हैं कि देखो ये मेरा एक लीनियर चेन है, बड़ा सा जो carbon का चेन है उसको मेन चेन लेके चलते हैं, बड़ा सा carbon का चेन को मेन चेन लेके चलते हैं। अगर इधर से काउंटिंग करोगे तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर हो गया, ठीक है। लेकिन काउंटिंग किधर से होता है, जिधर से ब्रांच निकला हुआ हो। अगर लीनियर है तो तुम कहीं से भी काउंट कर सकते हो, आगे पीछे चलेगा। लेकिन जिधर से ब्रांच जो नजदीक पड़ेगा, हम काउंटिंग किधर से करेंगे, उधर ही से करेंगे। तो मेरा ब्रांच इधर से नजदीक पड़ेगा तो ये पहला carbon, ये दूसरा carbon पे है, और ये तीसरा carbon या चौथा carbon. ये carbon का ब्रांच कहाँ पे निकला हुआ है,
सेकेंड में।
हम्म।
सेकंड में निकला हुआ है, ठीक। अगर इसके हिसाब चले तो बोले काउंटिंग इधर से करेंगे, जिधर से ब्रांच नजदीक पड़ेगा, यानी इधर से पहला carbon, दूसरा carbon, तीसरा carbon और चौथा carbon. ब्रांच कहाँ पे मिला, सेकेंड carbon पे ही मिला, मतलब दोनों स्ट्रक्चर सेम है, दोनों स्ट्रक्चर सेम है, ठीक ना।
सेम।
अब देखो, यानी कि अब देखो इसका पहला आई, आई स्ट्रक्चरल आइसोमर ये बना, दूसरा ये बना, दोनों सेम है तो इसको लेंगे नहीं लेंगे, बतिया वही है। अब इसका एक और स्ट्रक्चर इस टाइप से हम बना सकते हैं, ऐसे बना सकते हैं, ठीक है, इस टाइप से। देखो इसको चार बॉन्ड मिल गया तो इसको चाहिए नहीं चाहिए, इसको देखो, इसको तीन दे दो, इसको तीन दे दो और इसको तीन दे दो और यहाँ तीन दे दो, हो गया मेंटेन, ठीक। तो एक स्ट्रक्चर ही बन गया, स्ट्रक्चर ही बन गया। तो पेंटेन का कितना आइसोमर, आइसोमर हो गया, एक दो तीन, ठीक ना। अब जितना ज़्यादा बड़ा बड़ा समझो बढ़ोगे बनाओगे उसका ज़्यादा आइसोमर होते जाएगा। पेंटेन तक तुम लोग के लिए काफ़ी है आइसोमर, ठीक। बस एक बात समझ लेना, कंफ्यूजन नहीं होना है। आइसोमर थोड़ा सा डायग्राम इधर उधर कर देगा लेकिन कंफ्यूजन नहीं होना है। जैसे एक बात बताते हैं, देखो सिंपल सा, देखो छोटा सा चीज़ है लेकिन समझो इस बात को। तुमको कोई ऐसे दे दिया, सी एच टू दे दिया, C H two, C H two, छोड़ दो इस टाइप से। देखो रुको, तुमको कोई ऐसे दे दिया, ऐसे लिख दिया C H three, C H two, C H two, C H two, C H three, इस टाइप से लिख दिया, सेट कर जा रहा, ठीक है, इस टाइप से लिख दिया। हम्म, तो हम लोग पढ़े इसका कितना, तीन आइसोमर, इसका पढ़े तीन आइसोमर, जो कि एक सीधे गया था, एक इस टाइप से गया, एक ब्रांच निकाल कर सेकंड carbon पे, एक इस टाइप से गया, ठीक। कोई आया दिमाग वाला इंसान, ठीक, मत बचा लो, बोला कि ऐसे कर दिए हम, ठीक, तो ये तो डिफरेंट है, ये तो डिफरेंट है, आप तो सीधे बताएं, ऐसे बताएं और ऐसे बताएं, ये तो अलग है। कोई और एक आध को दिमाग, दिमाग लगा दिया कि क्या किया वो, वो इस टाइप से फिगर बना दिया। ये तो मान लो देखो कॉन्सेप्ट समझो कि आइसोमर कैसे पहचानेंगे ये सेम है कि नहीं है। कोई ऐसे कर दिया C H three, C H two, C H two, C H two और ये लिख दिया सी एच थ्री, ऐसे लिख दिया, ठीक है, इस टाइप से लिख दिया। अब बोलेगा कि देखो उस तीनों से तो ये मैच नहीं किया, ये तो अलग हो गया, ये अलग हो गया। अलग नहीं है, ये बना का है, चेन बना हुआ है, एक लाइन से carbon है, जो सीधा carbon था ना, ये सब उसी के टाइप का है, वही है। उसी को देखो, अगर मान लो एक carbon से इसे रास्ता पकड़ के हम ऐसे गए, एक लाइन में सारा carbon हमको पकड़, पकड़ा गया, तो ये कौन है, ये चेन है। एक carbon उठा के इसे गए, सारा carbon पकड़ा गया, क्या है, chain है।
Chain
इसको भी उसी तरह से पकड़ सकता है। एक carbon लेके गया लॉन्गेस्ट चेन, कौन छूटा, खाली सी एच थ्री छूटा है। कौन छूटा, C H three छूटा है।
C H three
और एक और जो था वो नीचे आ गया था, फिर लेके जाना तो कौन छूटा, C H three, same type का है, ठीक।
C H three
तो एक बार इसे तुम ऐसे कर लो, पता चल जाएगा, ठीक ना, कंफ्यूजन नहीं होना है कि इसका आइसोमर तीन गो होता है, कोई पांच गो बना दिया, कहेगा हाँ पांच गो होता है, इस टाइप से सोचना नहीं है। चलो अब इसके आगे हम लोग देखेंगे तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था अल्केन, अल्कीन और अल्काइन का आइसोमर स्ट्रक्चर, आइसोमर स्ट्रक्चर देखा था, ठीक है ना। अब क्या है कि वो कंपाउंड्स में कुछ फंक्शनल ग्रुप के कंपाउंड्स ऐड होंगे, जैसे कि ऑक्सीजन एटम उसमें ऐड होके ओ एच वाला फॉर्म ले लेगा, ठीक है। उसी तरह बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप हैं जो carbon कंपाउंड में ऐड होके एक अच्छा मतलब एक अलग कंपाउंड बनाएंगे, ठीक है। जिसमें देखो, जिसमें कि एक होगा सी एल है, बी आर होगा, आयोडीन होगा, ठीक है। वो क्या होंगे कि एक ऐड होंगे किसमें, अल्केन में, ठीक ना। तो लेकिन अल्केन में ऐड करने के लिए देखो, जैसे कि अल्केन हमने बनाया सी एच थ्री बनाया, अल्केन बनाया C H four, sorry C H four बनाया अल्केन, ठीक है। तो सी एच फोर तो ये तो कंप्लीट है, ये कैसा हाइड्रोकार्बन है, सेचुरेटेड है, सेचुरेटेड है। अब हमको कोई और फंक्शनल ग्रुप यानी कि कोई अदर ऐड करना है, कोई अदर कंपाउंड उसमें ऐड करना है, तो एगो को त्याग करना पड़ेगा कि भाई एगो जाओ, ठीक है। एगो जाएगा, सिंगल बॉन्ड छोड़ेगा, तभी ना कोई सिंगल बॉन्ड वाला यानी कि वैसा एलिमेंट ही इसमें अटैच हो पाएगा जिसका वैलेंसी क्या हो, वन हो, जिसका वैलेंसी वन हो, ठीक है। तो जब उसके जगह पर ये सी एल आ जाएगा तो इसका नाम क्या हो जाएगा, C H three C L, C H three C L. इसको क्या बोलेंगे, क्लोरोमीथेन, क्लोरोमीथेन। तो क्लोरोमीथेन कैसे बोलेंगे, कब बोलेंगे, यही नेमिंग होता है, ठीक ना। हम लोगों ने पढ़ा था अल्केन, फिर पढ़ा था अल्कीन, फिर पढ़ा था अल्काइन। अब मैं, अब जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो अल्काइल है, वाई एल ई है, अल्काइल, ठीक है, जिसमें कि जो भी कंपाउंड रहेगा वो अल्केन टाइप का रहेगा, लेकिन एक बॉन्ड छोड़ के रहेगा। जैसे कि अल्केन हम लोग बनाते हैं सी टू एच सिक्स बनाते हैं ना, ठीक। तो जब अल्काइल हम फॉर्म करेंगे तो यहाँ पे एच फाइव होगा, एक सिंगल बॉन्ड ही छोड़ के रखेगा। किस, किसके लिए, कोई सिंगल बॉन्ड वाला एलिमेंट आके इसमें अटैच हो जाए। वो कौन सा ग्रुप में चला गया, अल्काइल, ठीक है। वो कौन सा ग्रुप में चला गया, अल्काइल ग्रुप में। देखो अल्काइल का, ठीक है, कि ये क्या होता है, इसका उसी तरह उसी के जैसा फॉर्मूला होता है जैसे अल्केन अल्कीन अल्काइन का जैसा फॉर्मूला होता है, उसी, उसी के जैसे इसका भी फॉर्मूला होता है C N H two N, वहाँ प्लस टू था, यहाँ प्लस वन है, और एक सिंगल बॉन्ड छोड़ के रखता है कि भाई एक बॉन्ड में कोई आके इसके साथ मिल जाए, ठीक है। तो एक बॉन्ड में बहुत सारा आ सकता है, एक बॉन्ड में कौन कौन आ सकता है, क्लोरीन आ सकता है जिसका वैलेंसी वन है, बी आर आ सकता है ब्रो, ब्रोमो जिसका वैलेंसी वन है, और आयोडीन भी आ सकता है जिसका वैलेंसी वन है, ठीक है। कहीं कि वही ना इसका सिंगल बॉन्ड मेंटेन कर पाएगा। अब देखो, तो यही सिंगल बॉन्ड जिसके जिसके साथ जुटता है, ठीक, उस इसके नाम चेंज कर देता है, उसके हिसाब से नाम चेंज हो जाता है। जैसे कि देखो क्लोरीन ऐड हुआ तो उसका नाम हो जाता है क्लोरो, जो इसका ना, नाम होगा, अगर मीथेन है तो मीथेन, क्लोरोमीथेन, पे-, पेंटेन है तो क्लोरोपेंटेन, ठीक है, उसके नाम से पड़ता है। अभी एग्जाम्पल लेंगे तो समझ में आएगा। अब देखो आयोडीन है तो फिर आयोडो ही इसका नेम यूज करते हैं प्रीफिक्स और सफिक्स के तौर पे, कि आगे कौन रहेगा और पीछे कौन रहेगा।
देख लो, जैसे कि तुम्हारे पास फंक्शनल ग्रुप है, सी एल है, बी आर है और आई है। ये होमो, इसको होमो कहते हैं। देखो तो ये जो तीनों एलिमेंट है वो किसके ग्रुप का है, हैलोजन ग्रुप का है, ठीक है। एक जो फंक्शनल ग्रुप का हम बात कर रहे हैं अभी, फंक्शनल ग्रुप को है जो बात कर रहे हैं, ये जो है वो हैलोजन ग्रुप में आता है, जिसको हेलो कहते हैं, हेलो कंपाउंड्स, ठीक है। ये तीन, ठीक है, जो किसके साथ मैच होगा जाके, यहाँ पे जाकर डब्बा में मैच होगा। जैसे देखो, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आराम से देखना है। देखो ये तीनों इसमें जाके मिलेगा, ठीक। तो अलग अलग फंक्शनल ग्रुप बनाएगा, तो ये तीनों जब मिलेगा तो कौन सा फंक्शनल ग्रुप बनाएगा, हैलोजन का, हैलोजन का फंक्शनल ग्रुप बनाएगा। ये तीनों जाके यहाँ पे रखाएगा और एन के जगह पर नंबर ऑफ carbon तुम्हारा सेट होगा कि मीथेन सेट करना चाहते हो कि इथेन की इथेन, ठीक है, ये प्रोपेन, तुमको जो करना है वो इसके नाम से उसका नाम रखाएगा। आपका नाम कैसा रखाएगा, एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे देखो, अगर हम यहाँ पे सी एल पुट कर दिए, ठीक है, सी एल पुट कर दिए और एन के जगह पर अगर हम टू रखना चाहते हैं, एन के जगह पर हम यहाँ टू रखे हैं, एन के जगह पर टू रखे हैं, तो कितना हो जाएगा, देखो सी टू हो जाएगा और एच फाइव हो जाएगा और सी एल हो जाएगा, C two H five C L हो जाएगा, ठीक। तो इसका नेमिंग करते हैं तो इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। ये जो एलिमेंट है, अदर एलिमेंट जो आया हुआ है, इसको हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, तो इसका शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं क्लोरो लिखते हैं। शॉर्ट फॉर्म क्या बोलते हैं, क्लोरो, ठीक है। तो क्लोरीन को क्लोरो लिख देते हैं, क्लोरो लिख देंगे। अब उसके बाद देखो कि बनने क्या वाला था,
C two H five.
C two H five है, तो ये क्या बनता, इथेन बनता। हाँ, एक बॉन्ड ने इसको दिया है, ये क्या बनने वाला था, इथेन बनता, दो को इथ बोलते हैं, इथेन बनता, तो क्लोरो इथेन नाम हो जाएगा इसका, क्लोरो इथेन नाम हो जाएगा। सिंपल सा, जो एलिमेंट उठा के रखो उसका शॉर्ट नेम याद रखो। जैसे बी आर को ब्रोमो कहते हैं, बी आर को ब्रोमो कहते हैं और आई को आयोडो कहते हैं, ठीक है। बी आर को ब्रोमो, आई को आयोडो। तो अगर यहाँ आई रखा होता, ठीक है, तो यहाँ आयोडो फर्स्ट में यूज कर देते और उसके बाद यहाँ पे जो एन रखा हुआ अगर टू रहता तो आयोडो इथेन हो जाता, तीन रहता तो आयोडो प्रोपेन हो जाता, ठीक है। अगर बी आर रहता तो ब्रोमो ब्रोमो इथेन हो जाता यहाँ पे। मान लो देखो यहाँ सी एल के जगह पर अगर हम बी आर रख देते हैं और इधर मेरा एन के जगह पर हम थ्री ले लेते हैं, इस बार एन के जगह पर हम थ्री ले ले, एन के जगह पर हम थ्री ले ले तो कितना हो जाएगा, सी थ्री एच सेवन हो जाएगा ना, सी थ्री एच सेवन हो जाएगा। तो बी आर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे। तो नेमिंग करने टाइम फंक्शनल ग्रुप का जब नेमिंग होगा, फंक्शनल ग्रुप का नेमिंग कब होगा, जब तुमको पता चल जाए कि carbon और हाइड्रोजन के अलावा भी बहुत कुछ है, बहुत कुछ मतलब एक आध कुछ है, carbon और हाइड्रोजन के अलावा भी एक आध कुछ है, तो समझ लेना कि कौन सा ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप है, सिंपल अल्केन अल्कीन अल्काइन नहीं है, ठीक है। तो देखना बी आर भी है तो बी आर का शॉर्ट फॉर्म क्या बोलते हैं, ब्रोमो बोलते हैं। हाँ, बी आर का शॉर्ट फॉर्म ब्रोमो बोले, ये क्या बनने वाला था, प्रोपेन बनने वाला था, तो ब्रोमो प्रोपेन लिख देंगे इसको, ब्रोमो प्रोपेन लिख देंगे, ठीक है। तो ये किसका, कौन सा ग्रुप का नेमिंग हो गया, हैलोजन ग्रुप का नेमिंग हो गया, ठीक है। सब सेट इसी पे करना है, अल्काइल पे, ठीक है। टू एन प्लस वन, हाँ सिंगल बॉन्ड देके ही रखा हुआ है। अब देखो नेक्स्ट है तुम्हारा ऑक्सीजन से रिलेटेड ग्रुप है। ऑक्सीजन से रिलेटेड ये आता है, जैसे देखो, अम, ओ एच है सबसे पहले, ये अल्कोहल ग्रुप है, ठीक है, अल्कोहल ग्रुप है जो ओ एच है। फिर उसके बाद अल्डिहाइड आता है, अल्डिहाइड सी एच ओ होता है, ठीक है। और उसके बाद केटोन होता है, केटोन वो ओ होता है सिर्फ, किसी के साथ डबल बॉन्ड के साथ वो जुटा हुआ होता है। और एक उसके बाद है केटोन शायद सी ओ होता है ना, सी, सी ओ, सी के साथ मतलब ऐसे डबल बॉन्ड करके जुटा हुआ रहता है। और इसके बाद होता है carboxylic, carbo X Y carboxylic होता है सी ओ ओ एच। ये ऑक्सीजन से बना हुआ है ना, ऑक्सीजन से रिलेटेड ये ग्रुप है, alcohol group, aldehyde group, ketone और कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ठीक है। अब देखो ये जो सारा हम बनाए ये किससे रिलेटेड है, ऑक्सीजन से। देखो यहाँ भी ऑक्सीजन, यहाँ भी ऑक्सीजन, यहाँ भी ऑक्सीजन, यहाँ भी ऑक्सीजन, ठीक है। लेकिन ग्रुप लोग का बटा हुआ है, ओ एच कहीं मिला किसके साथ, हाइड्रोकार्बन के साथ, अल्काइल के साथ कहीं भी ओ एच मिला तो कौन सा ग्रुप का हो जाएगा, अल्कोहल के ग्रुप का हो जाएगा, अल्कोहल के ग्रुप का हो जाएगा, ठीक है। और अगर सी एच ओ कहीं मिला तो अल्डिहाइड के ग्रुप का हो जाएगा, सी एच ओ कहीं मिला तो अल्डिहाइड के ग्रुप हो जाएगा। और सी ओ कहीं मिल गया, जैसे देखो ऐसे लिखा हुआ रहेगा, जब मान लो carbon के साथ कोई चेन जुड़ा हुआ रहेगा और बीच में से डबल बॉन्ड ओ रहेगा, तो कौन से ग्रुप में चला जाएगा, केटोन, केटोन का ग्रुप। और सी ओ एच मिला तो ये कौन सा ग्रुप में चला जाएगा, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में चला जाएगा, ठीक है। नेमिंग हम लोग बाद में जानेंगे, पहले हम ग्रुप पकड़ने सीखना होगा ग्रुप कौन सा है। जैसे मान लो यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड है, तो इसके पास सिंगल बॉन्ड है, ये भी सिंगल बॉन्ड के साथ ही छुटा हुआ है। जैसे इसको तोड़ोगे तो तोड़ोगे तो देखो ओ को डबल बॉन्ड चाहिए, तो एक एच ई इसके साथ है, एक बॉन्ड इसका खाली है, तो ये एक बॉन्ड का पूर्ति कौन करेगा, ये करेगा अल्काइल, ठीक है। तो अगर एक कंपाउंड इसके थ्रू हम एक कंपाउंड लिखते हैं सी टू एच फाइव लिख दिए, एक सिंगल बॉन्ड है जो जिसमें कौन ऐड हो गया, ओ एच, ठीक, जिसमें ओ एच हो गया, C two H five O H हो गया, ठीक। अब आता है नेमिंग का बात, अब आता है नेमिंग का बात। तो एक ध्यान देना, उसमें हाइड्रोजन ग्रुप में हम लोग एलिमेंट डिफरेंट आया था तो उसका नाम आगे रखे थे, जैसे क्लोरोपेंटेन, ब्रोमोपेंटेन आगे रखे थे। लेकिन इसमें क्या करना है, इसमें शॉर्ट देखना है। शॉर्ट जैसे वहाँ अल्केन में ए एन ई एन ई सब उठा उठा के पीछे से लाते थे ना, तो पीछे से जैसा लाते थे वो इसमें वैसे उसी टाइप का सफिक्स जोड़ना, पीछे वाला जोड़ना है। जैसे कि मान लो अल्कोहल का ओ एल जोड़ देते हैं लास्ट में, अल्कोहल के लास्ट में ओ एल जोड़ देते हैं, अल्डिहाइड के लास्ट में ए एल जोड़ेंगे, ए एल, ठीक है। और केटोन के लास्ट में इसका लास्ट वाला जोड़ देंगे ओ एन ई, O N E. जो कंपाउंड बनेगा उसके लास्ट में ये सब जोड़ेंगे, अल्कोहल के लिए ओ एल, अल्डिहाइड के लिए ए एल, केटोन के लिए ओ एन ई। और देखो इस, इसी को देखो सीधा पहले सी टू एच फाइव है तो इसको हम क्या बोलते हैं, इथेन बोलते हैं, इथेन बोलते हैं ना, हाँ इथेन बोलते हैं। देखो सी टू एच फाइव है तो इसको इथेन बोलते हैं। तो ओ एच लगा है तो ओ एच के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, लास्ट में ओ एल, लास्ट में ओ एल यूज़ करेंगे। तो लास्ट में ओ एल यूज़ करेंगे तो किसको रिमूव करेंगे, ई को, ई को रिमूव करके क्या लगा देंगे, ओ एल, तो इथानॉल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इथानॉल। इसका नाम क्या हो जाएगा, इथानॉल हो जाएगा। देखो तो इस कंपाउंड को हम क्या बोले, इथानॉल बोले, ठीक है। तो इन नंबर ऑफ carbon से अपना इथ मिथ लगा लेगा, ठीक है। अब फंक्शनल ग्रुप देख के उसका लास्ट वाला जो होता है वो ई, ई को रिमूव करके लगा लेना, बहुत आसान है। देखो अगर हम अल्डिहाइड में चलें, ठीक है, अगर अल्डिहाइड में चले देखो तो इसको क्या करो, आ, एक कंपाउंड और ले लो, एक, एक चीज़ देखना, एक चीज़ देखना थोड़ा सा, एक चीज़ एक बात है। देखो अब हम लोग चलेंगे अल्डिहाइड वाला में, तो अल्डिहाइड वाला में थोड़ा सा दिक्कत ये आता है। देखो हम लोग यहाँ पे क्या करते थे, अल्काइल में C N H two N plus one करके सिंगल बॉन्ड जो छोड़ते थे वो आके सी एल बी आर ई सब ले लेता था या ओ एच ले लेता था, ठीक है। लेकिन अबरी आने वाला है सी एच ओ, अबरी आने वाला है सी एच ओ। तो एक बात ये करना, देखो सी एच ओ जब आएगा इसमें, ठीक है, तो डायरेक्ट यहाँ पे सी एच ओ लग गया तो गड़बड़ कर देगा, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पे सी एच ओ लग गया तो गड़बड़ कर देगा। हमको एच ओ से प्रॉब्लम नहीं है, हमको सी से प्रॉब्लम है, क्योंकि नेमिंग हम लोग कर रहे हैं तो हम इसको देख के नेमिंग कर रहे हैं कि भाई देखो ये नेमिंग हो गया सी टू एच फाइव, यहाँ पे जो लगा देते थे, अगर यहाँ सी एच एच ओ लगाओगे ओ एच अल्कोहल ग्रुप वाला तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर यहाँ पे सी एच ओ लगेगा, सी एच ओ अगर लग गया तो ई सी काउंट हो जाएगा, जो नंबर ऑफ carbon काउंट कर रहे हैं उसमें काउंट हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि अगर हम लोग ओ एच लिखते हैं, देखो अगर ओ एच हम लिख देते हैं तो डायरेक्ट हम इसको क्या बोलते हैं, दो carbon है तो क्या है, इथ है, इथेन होता, ठीक है। ओ एच है तो ओ एच अल्कोहल ग्रुप का है, ठीक है, अल्कोहल ग्रुप का है, इसके लास्ट में ओ एल लगाते हैं कंपाउंड के, किसको रिमूव करके, ई को रिमूव करके, तो ई को रिमूव कर दो, ओ एल लिख दो, तो इथानॉल हो गया। ये किसके लिए, ओ एच के लिए था। लेकिन अब यहाँ पे दिक्कत ये आ रहा है कि सी इंक्लूडेड है, ठीक है, सी इंक्लूडेड है, सी एच ओ आ गया, ठीक। तो जब नंबर ऑफ carbon हम देखेंगे, जब नंबर ऑफ carbon देखेंगे तो हमको यहाँ पे इसका नेमिंग करने टाइम सब carbon को जोड़ना पड़ेगा, इसको भी और इसको भी। तो नंबर ऑफ carbon कितना हो गया, तीन हो गया। तो तीन को क्या बोलते हैं, प्रोप बोलते हैं, प्रोपे, प्रोपेन बनने वाला था, अल्काइल वाला में सिस्टम थोड़ा सा चेंज है, बस जो बनने वाला था लिख दो प्रोपेन, ठीक। कौन सा ग्रुप उठा के आया है, C H O. C H O किसका ग्रुप है, अल्डिहाइड का। तो अल्डिहाइड का ग्रुप वाला कंपाउंड का नेमिंग हम कैसे करते हैं, लास्ट में क्या करते हैं, ई को हटा के, लास्ट में ई को हटा के एल लगा देते हैं, लास्ट में ई को हटा के एल लगा देते हैं। तो यहाँ पे एल लगा देते क्या हो जाएगा, प्रोपे प्रोपेनल हो जाएगा, प्रोपेनल हो जाएगा, ठीक है, आसान है। देखो देखो तो प्रोपेनॉल हम लोग बना लिए, ठीक। अब देखो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है हमको, इससे ये बना लिए। अब हम बैक गियर लगाना है, मान लो अगर बैक गियर लगाना है, तुमसे अगर पूछ दिया जाए, प्रॉब्लम यहाँ पे आता है, प्रॉब्लम आएगा यहाँ पे, जैसे कि देखो थोड़ा साफ सुथरा कर लेते हैं। देखो तो हम लोग देखें सी एच ओ वाला देखें, जैसे कि अभी जस्ट देखें सी एच था, फाइव था और यहाँ सी एच ओ लिखा हुआ था, ठीक है। तो इसका नेमिंग हम लोग कैसे किए, हमको पूरा carbon ऐड करना है कंप्लीट, ठीक है। डायरेक्ट इस पर हम नहीं करेंगे, इस पर हम ओ एच वाला में कर रहे थे जिसमें carbon नहीं था, इसमें carbon है तो ए दो और एक तीन हो गया, तो तीन carbon को हम क्या बोलते हैं, प्रॉप बोलते हैं, ठीक। और ये कौन सा ग्रुप का है, अल्काइल ग्रुप पे चल रहा है, अल्काइल यानी C N H two N H two N plus one single bond छोड़ के, ठीक है। अब देखो तो ये बनने वाला क्या था, प्रोपेन बनने वाला था। सी एच ओ कौन सा ग्रुप का होता है, अल्डिहाइड ग्रुप का। तो अल्डिहाइड ग्रुप के लिए क्या यूज करते हैं, अल्डिहाइड ग्रुप के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, देखो सी एच ओ वाले अल्डिहाइड ग्रुप के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, एल यूज करते हैं लास्ट में, ठीक है, एल। तो यहाँ पे ई को हटा के रिमूव करके एल लिख देंगे, प्रोपेनल हो जाएगा, प्रोपेनल हो जाएगा, ठीक है। ओ एल, अब एल पे ध्यान देना, ओ एल हो गया यानी यहाँ ओ एच लगा हुआ है, ठीक है, और एल लगा हुआ है यानी कि सी एच ओ लगा हुआ है, ठीक है, अल्डिहाइड के ग्रुप का। अब देखो दिक्कत यहाँ पे आता है, तुम फॉर्मूला से तो उसका नेमिंग पकड़ लिया, ठीक, नंबर ऑफ carbon देख, देखो तो फॉर्मूला से नेमिंग करने हम लोग आसानी से कर सकते हैं, बस हमको शर्तें पता होना चाहिए कि हमको carbon टोटल जोड़ना है, नेमिंग करने टाइम carbon टोटल जोड़ना है। अब देखो मेन चीज़ क्या होता है कि हमको बैक गियर लगाने में दिक्कत होता है। बैक गियर लगाना मतलब कि हमको नेम से उसका फॉर्मूला लिखने में प्रॉब्लम। देखो हम लोग को प्रॉब्लम कहाँ होगा, फॉर नेम से फॉर्मूला लिखने में, जैसे ब्यूटे नल दे दिया, ब्यूटे नल दे दिया, ब्यूटे नल दे दिया, तो ब्यूटेनल दे दिया तो ब्यूट मतलब समझ गए carbon कितना रखना चाहिए, चार रखना है, कितना carbon होना चाहिए, चार। अब एक बात इसमें दिमाग लगाना, एल बोला है तो एल बोला है तो एल का देखो, तो ब्यूटेनॉल के लिए हमको ब्यूट से पता चला carbon, नंबर ऑफ carbon कितना लेना है, चार लेना है, मेरे पास carbon क्या होगा, चार गो।
अरे बहुत आ रहा है अपने बात।
ए एल देखें तो हमको पता चल गया क्या है, अल्डिहाइड है। एल किए तो हमको पता चला कि भाई अल्डिहाइड है। अल्डिहाइड का कहाँ फंक्शनल ग्रुप, एक सी यू ले जाएगा तो मेरे पास कितना बचा, सी थ्री बचा, सी थ्री फिर एच कितना हो जाएगा बोलो, रुक जाओ, सी थ्री है मेरे पास तो एच कितना हो जाएगा तुम्हारा, एच सेवन हो जाएगा। तो पिछले क्लास में हमने देखा था कि हाइड्रोकार्बन्स के फंक्शनल ग्रुप जो कि पूरा कंप्लीट हुआ नहीं था, तो उसको उसका बैकअप मैं करवा देता हूँ। मेरा स्टार्ट कहाँ से हुआ था, अल्काइल से, ठीक है। तो अल्केन, अल्कीन और अल्काइन, अल्केन, अल्कीन और अल्काइन की जगह पर एक अल्काइल होता है, वाई एल ई वाला, उसमें क्या था, अल्केन था, अल्कीन था और अल्काइल था इसमें। अब देखो इसमें देखो क्या है कि इसका फॉर्मूला होता है C N H two N plus one के साथ एक सिंगल बॉन्ड रखा जाता है, ठीक है। ये जो है ये एक अनसेचुरेटेड carbon भी नहीं है और सेचुरेटेड carbon भी नहीं है। जैसे देखो कि अनसेचुरेटेड carbon में क्या था कि उसमें सारा फुलफिल था, ठीक है ना, जिसमें कि carbon carbon के बीच में डबल बॉन्ड था, ट्रिपल बॉन्ड था। लेकिन इस, इसमें क्या है, इसमें कि देखो इसमें मान लो अगर एक एग्जांपल लेके हम बात करें, ठीक ना, अगर मान लो एन के जगह पर हम वन पुट कर दे तो कितना हो जाएगा, ये सी एच थ्री हो जाएगा, लेकिन सिंगल बॉन्ड एक रहा रखेगा जो किसी और से जाके ऐड हो जाए, ठीक ना। तो इसका नाम होगा, इसका हम नेमिंग कर लेते हैं पहले, इसका हम नेमिंग करेंगे कि वन carbon को क्या बोलते हैं, मिथ बोलते हैं।
मिथ
वन carbon को हम क्या बोलते हैं, मिथ। और जैसे अल्कीन का ई एल ई सब लगाते थे पीछे से तीन वर्ड, ठीक ना, इसमें भी वही वाला लगा देंगे, इसका तीन वर्ड लगा देंगे, क्या हो जाएगा, मिथाइल। सी एच थ्री क्या हो जाएगा, मिथाइल हो जाएगा। उसी तरह से अगर हम एन का जगह पर पाँच ले जाए तो कितना हो जाएगा, सॉरी एन की जगह पर अगर हम टू ले लें तो ये हो जाएगा A S C two H five, यहाँ सिंगल बॉन्ड हो जाएगा। इसका नाम क्या हो जाएगा, दो carbon को क्या बोलते हैं, इथ, इथ बोलते हैं, और इसका वाई एल ई लगा देंगे, क्या हो जाएगा, इथाइल हो जाएगा, ठीक है। ये सिंगल बॉन्ड जो अभी छूट रहा है वो ही कोई सिंगल बॉन्ड फंक्शनल ग्रुप को लेके आएगा और एक अलग कंपाउंड बना देगा। कोई अलग फंक्शनल ग्रुप का जो सिंगल बॉन्ड से छुटा हुआ रहेगा उसको लेके आएगा और एक अलग कंपाउंड बना देगा। जैसे पिछले क्लास में मैंने OH का बात किया था, ठीक है, OH यानी कि अल्कोहल, अल्कोहल में एक सिंगल बॉन्ड रह जाता है। देखो किस तरह से, जैसे मान लो अगर हम OH लिखना चाहते हैं तो O को चाहिए डबल बॉन्ड, इस, क्योंकि इसके पास वैलेंसी कितना है दो, तो ए, एक ये इससे ले लिया, इससे एक बॉन्ड इसके साथ बना दिया, एक बॉन्ड इसका खाली रह गया, तो ये हो जाएगा OH के साथ एक सिंगल बॉन्ड बचा हुआ है। तो इसी सिंगल बॉन्ड को पूर्ति करने के लिए यहाँ पे एक OH लग जाता है। तो ये जो अल्काइल के साथ सिंगल बॉन्ड बचा हुआ है वो different type of functional group का जो सिंगल बॉन्ड छूटा हुआ रहता है वो आके इससे अटैच हो जाता है, तो एक डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड बना देता है। तो जो भी फंक्शनल ग्रुप से इसमें जाके ऐड हुआ, जैसे OH ऐड हुआ तो अल्कोहल बना देगा, सी एच ओ ऐड हुआ तो अल्डिहाइड बना देगा, ठीक है। उसी तरह हम लोग डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे। अब आगे है हम लोग का अल्काइल तो हो गया ये, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप में हम लोग पढ़े थे, फर्स्ट हम लोग का था हैलोजन ग्रुप था, फर्स्ट हम लोग का था हैलोजन ग्रुप था। हैलोजन ग्रुप में कौन से एलिमेंट आते थे, सी एल आते थे, single bond C L, B R आता था और आई आता था, ठीक है। तो किसके साथ आता था, अल्काइल। अल्काइल जो था मेरा ये वाला, अल्काइल के साथ ये कौन सा ऐड हो जाता था, ये तीनों में से कोई यहाँ पे आ जाता था, इस डब्बे पे मान लो कोई आ जाता था, जैसे सी एल आ गया तो अल्काइल एक एग्जांपल और ले लेता हूँ, C two H five C L हो गया। तो यहाँ पे नंबर ऑफ carbon कितना है, दो, तो दो को क्या बोलते हैं, इथ बोलते हैं, दो को इथ बोलते हैं, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, आगे सी एल है, ठीक ना। तो नेमिंग करने टाइम हैलोजन ग्रुप के लिए, स्पेशली हैलोजन ग्रुप के लिए करने, हैलोजन ग्रुप वाले जो कंपाउंड्स है उसका नेमिंग करने के टाइम क्या होता है कि Cl जो है, Cl का शॉर्ट फॉर्म आगे रखा जाता है। Cl का शॉर्ट फॉर्म बताया था पिछले क्लास में क्या था, क्लोरो था, ठीक है। Cl का जो शॉर्ट फॉर्म है वो आगे रखा जाता है, तो इसको बोलते हैं क्लोरो, और इथ है, इथेन बनने वाला है, फाइव हो गया, इथेन बनने वाला है, तो इसको इथेन बोल देंगे, क्लोरो इथेन बोल देंगे, ठीक है, क्लोरो इथेन बोल देंगे ये। उसी तरह अगर बी आर रखा जाता तो ब्रोमो इथेन हो जाता, आई रखता तो आयोडो इथेन हो जाता। तो हैलोजन ग्रुप का नेमिंग हो गया, हैलोजन ग्रुप वाले कंपाउंड्स का नेमिंग हो गया। तो कोई भी अल्काइल के साथ अगर ये तीनों एलिमेंट्स ऐड हो जाए तो ये क्या बना देता है, हैलोजन ग्रुप का कंपाउंड बना देता है। अब हम लोग बात करेंगे हैलोजन ग्रुप के बाद हम लोग का एक नेक्स्ट कंपाउंड आता है और नेक्स्ट ग्रुप आता है फंक्शनल ग्रुप, जो कि है अल्कोहल का, ठीक है। वो, वो ऑक्सीजन से रिलेटेड कंपाउंड है अल्कोहल ग्रुप। जैसे देखो अल्कोहल ग्रुप का कंपाउंड है, अल्कोहल यानी कि इसको, इसका सिंबल क्या होता है, O H. O H compound जो भी हाइड्रोकार्बन जितने सारे हम लोग अल्कीन अल्केन पढ़े हैं, जिसमें कि देखो अल्काइल के साथ, अल्काइल के साथ जब ओ एच ऐड हो जाए, जैसे यहाँ सिंगल बॉन्ड के साथ जोड़ा है ना, अभी जस्ट पिछले पीछे वाले एग्जांपल में बताया था मैंने कि ओ एच को इसके साथ ऐड कर दो तो कौन सा फंक्शनल ग्रुप का कंपाउंड बन जाएगा, अल्कोहल के फंक्शनल ग्रुप का कंपाउंड बन जाएगा। अब देखो क्या करेंगे कि हम इसको लिखते हैं, हम्म, इसको एक फॉर्मूला से लिख देते हैं, C N H two N plus one, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड की जगह पर इसको ओ एच को ला के रख देते हैं, ठीक है। तो ये कौन सा कंपाउंड बन गया, अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप के कंपाउंड बन गया, अल्कोहल का कंपाउंड बन गया, ठीक है। अब नेमिंग किसके आधार पर देंगे, तो जितना नंबर ऑफ carbon यहाँ पे रहेगा। अगर नंबर ऑफ carbon हम यहाँ पे रखते हैं तीन रख देते हैं, तो एन के जगह पर हम क्या रखते हैं, तीन, तो कितना हो जाएगा, ये सी थ्री हो जाएगा, ये एच सेवन हो जाएगा और ये ओ एच हो जाएगा, सी थ्री एच सेवन ये ओ एच हो जाएगा ना। अब देखो ये जो कंपाउंड्स है, ठीक, ओ एच इसके साथ है, तो इस कंपाउंड तो पता चल गया कि अल्कोहल ग्रुप का है, लेकिन नेमिंग कैसे करेंगे, नेमिंग कैसे करेंगे, देखो नेमिंग करेंगे कि देखो नंबर ऑफ carbon कितना है, तीन है, तो नंबर ऑफ carbon को कितना क्या बोलते हैं, तीन को प्रॉप बोलते हैं, ठीक है, नंबर ऑफ carbon तीन है तो इसको क्या बोलेंगे, प्रॉप बोलेंगे, ठीक है। और ये बनने क्या वाला था, सी थ्री एच सेवन है, तो एक मतलब समझो कि प्रोपीन बनने वाला था, क्या बनने वाला था, प्रोपेन बनने वाला था, लेकिन यहाँ पे आया कौन है, ये आ गया ओ एच आ गया है, कौन आ गया है, ओ एच, ठीक। तो ओ एच जो अल्कोहल ग्रुप का कंपाउंड है, तो इसके लिए एक सफिक्स लगाया जाता है पीछे, पीछे क्या लगाया जाता है, देखो जैसे ओ एल, ओ एल लगा दिया जाता है, पीछे लगा दिया जाता है ओ एल, किसको रिमूव करके, यहाँ का जो ई है, ई को रिमूव करके ओ एल लगा दिया जाता है। कौन से ग्रुप के कंपाउंड के लिए, अल्कोहल के ग्रुप के वाले कंपाउंड के लिए ई को रिमूव करके ओ एल लगा दिया जाता है। तो यहाँ पे ई को रिमूव करके ओ एल लिख दिया जाता है, तो प्रोपेनॉल हो गया, प्रोपेनॉल हो गया, इसका नाम हो गया प्रोपेनॉल। अब देखो एक आध और एग्जाम्पल ले लिया जाए, काफ़ी है इतना। सीधा ये समझ लो अल्काइल है, उसके साथ ओ एच ऐड हुआ है, नंबर ऑफ carbon यहाँ पे पुट कर देना, उस पर सेट कर देना, नंबर ऑफ carbon के हिसाब से नाम लिख देना, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन ग्रुप में क्या होता था कि जो एलिमेंट था उसको इंपॉर्टेंस देके उसका नाम आगे लिखा जाता था, जैसे क्लोरीन है तो क्लोरो लिखा जाता था, ब्रोमी, ब्रोमीन है तो ब्रो, ब्रोमो लिखा जाता था, और आयोडीन है तो आयोडो लिखा जाता था आगे, जैसे आयोडो इथेन, क्लोरो इथेन। लेकिन इसमें क्या है कि नंबर ऑफ carbon वाले को आगे लिखा जाता है, जैसे प्रोपेन, ठीक है, प्रोपेन, ई को रिमूव करके ओ एल लगा दिया जाता है, इसमें पीछे पीछे शिफ्टिंग किया जाता है ना, इसका दो डिजिट, इसका एक डिजिट हटा के ई को हटा के ओ एल लगाया जाता है, तो समझ जाएंगे कौन सा कंपाउंड है, अल्कोहल का कंपाउंड है, ठीक है। एग्जाम्पल अगर तुमको इसका नाम दे दे, सिर्फ, सिर्फ नाम दे दो, बोला जाए कि फॉर्मूला लिख के दिखाओ, तो फॉर्मूला हम लोग कैसे लिखेंगे कि प्रोपेनॉल है, ओ एल है, तो ओ एल से हम समझेंगे कि कौन से ग्रुप का कंपाउंड है, ये है अल्कोहल ग्रुप का, तो अल्कोहल ग्रुप का है तो पहले हम ओ एच लिख लेंगे, clear cut O H O L लिख लिया, क्लियर कट काम खत्म हो गया। प्रोपेनॉल है तो प्रोपेनॉल हमको पता है कि, कि जो फंक्शनल ग्रुप है वो किसके साथ ऐड हुआ है, अल्काइल के साथ। फंक्शनल ग्रुप किसके साथ ऐड हुआ है, अल्काइल के साथ ऐड हुआ है। तो अल्काइल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C N H two N plus one, और नंबर ऑफ carbon हमको पता चल जाएगा, प्रॉप मतलब तीन, तो यहाँ लिख देंगे C three H seven O H. हमको नेम से फॉर्मूला लिखना आ गया और फॉर्मूला से हम लोग नाम भी बना सकते हैं। अगर कोई एग्जाम्पल पूछेगा तो एग्जाम्पल भी हम लोग बता सकते हैं इस तरह से। अब नेक्स्ट हम लोग का कंपाउंड आने वाला है अल्कोहल के बाद अल्डिहाइड। ये समझ गए बस, बाकी फंक्शनल ग्रुप समझो और ऐड करो, बस खत्म। अब अल्डिहाइड देखो, अल्डिहाइड एक कंपाउंड आ रहा है, अल्डिहाइड, अल्डिहाइड कंपाउंड यानी कि single bond C H O, C H O ये जाके उसमें ऐड होगा, ठीक है, इस अल्काइल में ये सी एच ओ जाके ऐड होगा, ठीक है ना। तो अब इसमें थोड़ा सा, थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें सी है, एच से कोई प्रॉब्लम नहीं था, ओ से कोई प्रॉब्लम नहीं था, सी है, तो सी जो है नेमिंग के टाइम प्रॉब्लम आ जाएगा, अगर समझ लो तो नहीं आएगा। देखो अगर मान लो, अगर हम लिखना चाहते हैं C N H two N plus one, जो मेरा अल्काइल है, कोई भी अल्काइल रहे, और यहाँ सी एच ओ लिख दिए, ठीक, तो अगर हम यहाँ एन की जगह पर वन पुट कर दें तो ये हो जाएगा C H three C H O, C H three C H O, ठीक ना। तो इसको हम क्या बोलेंगे, एन की जगह पर अगर नंबर देखोगे तो यहाँ वन है, ठीक है, तो ये तुम लोग डायरेक्ट अगर बोल सकता है इसे कि मिथ है, मीथेन है, और इसका सफिक्स क्या होता है पीछे वाला, ई को रिमूव करके एल लगाते हैं, अल्कोहल में ओ एल लगाते थे, इसमें एल लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ई नहीं लिख के ई को हटा के ऐसे एल लगा दोगे तो क्या हो जाएगा, मिथानॉल, जो कि गलत है, ठीक है। नंबर ऑफ carbon टोटल में काउंट करना है, नंबर ऑफ carbon टोटल में काउंट करना है कि जो तुम लिख दिए उसमें नंबर ऑफ carbon कितना है। जैसे हम ये लिखें तो इसमें मेरा नंबर ऑफ carbon दो है, एक ये और एक ये, हम सिर्फ इसको पे काउंट नहीं करेंगे। अब देखो जैसे अब टोटल पे काउंट करना ही तो समझ में आ गया, अब समझ आ गया तो इसका फॉर्मूला आराम से बन जाएगा। यहाँ पे वन लिए हैं तो यहाँ C H three C H O हो गया, C H three C H O हो गया। अब ध्यान से देखना नंबर ऑफ carbon कितना है यहाँ पे, दो है, ठीक, तो दो के लिए क्या लिखेंगे, इथ लिखेंगे, ठीक, इथा इथेन बनने वाला था, समझो कि इथेन बनता, ठीक है ना, लेकिन ई को रिमूव करके सी एच ओ कौन से ग्रुप का है, अल्डिहाइड, अल्डिहाइड के पीछे क्या लगता है, ए एल।
तो हो गया इथेनल हो गया, इथानल हो गया, ठीक है। अगर तुमको मिथा, मिथेनल लिखना है तो मिथ के लिए तुमको क्या लगाना होगा, एन के जगह पर वन लिखना होगा, यहाँ पे एन के जगह पर वन लिखना होगा। तो ध्यान रखना कि जब एन के जगह पर वन रख दोगे, तो एन के जगह पर वन रख दोगे मतलब कि carbon एक ही रहना है, तो या तो ये वाला रहेगा या तो ये वाला रहेगा, ठीक है। तो एन के जगह पर जब वन रखोगे तो ये कितना हो जाएगा, एच सी एच ओ हो जाएगा, एच सी एच ओ हो जाएगा शायद, ठीक है। मीथा, मिथानॉल हो जाएगा एच सी एच ओ, ठीक है ना। अब देखो अल्डिहाइड का कंपाउंड्स का हम लोग नेमिंग करने सीख गए, बस इतना याद रखना है कि carbon का संख्या जो है वो तुमको जोड़ देना है, पूरा पूरा जोड़ देना है। अब अल्डिहाइड के बाद आता है, अल्डिहाइड के बाद आता है केटोन, अल्डिहाइड के बाद आता है केटोन। नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप है हमारा केटोन। केटोन क्या होगा, केटोन में सिर्फ ओ इंक्लूडेड रहेगा, ऑक्सीजन। केटोन में क्या होगा, सिर्फ ऑक्सीजन इंक्लूडेड रहेगा। अब ध्यान रखना ये ऑक्सीजन कहाँ पे होगा, जैसे कोई भी कंपाउंड है, carbon का चेन बना हुआ है, जैसे बॉन्ड में जब तोड़ते हैं हम लोग, जैसे बताते हैं, जैसे बॉन्ड में अगर हम तोड़े हैं कोई carbon का चेन ऐसे हम तोड़े हैं, जैसे मान लो ये सी एच थ्री है, ठीक है, यहाँ ये भी सी एच थ्री है और इस सी एच कितना टू है, ठीक है, अल्केन है, ठीक है। अब देखो तो ओ जो है वो इसमें अगर इसको हमको केटोन, केटोन का फंक्शनल ग्रुप इसको लाना है तो क्या करेंगे, कोई भी मेन carbon चेन में, कोई भी मेन carbon चेन में ओ ऐड रहेगा, कोई भी मेन carbon चेन में ओ ऐड रहेगा ना, ओ सी के ऊपर क्या होगा, ओ रहेगा। carbon का मेन चेन में सी के ऊपर क्या लगा हुआ रहेगा, ओ, ठीक है, केटोन, ठीक है। इसके लिए जो हम इसका नेमिंग देंगे तो इसके पीछे जो ई को हटा हटा के जो वहाँ ओ एच लिख रहे, अरे ओ एल लिख रहे थे और ए लिख रहे थे, वो ओ एन ई वन लगाएंगे, O N E, O N E लगाएंगे, ठीक है। अब मान लो कि फॉर्मूला मेरा वही रहेगा, C N H two N plus one single bond, यहाँ पे ओ। देखो सिंगल बॉन्ड ओ अगर लगा दोगे तो ये हो जाएगा गलत, ठीक है, पूरी तरह से गलत हो जाएगा, क्योंकि देखो C N H two N के पास है सिंगल बॉन्ड से, ये जो कंपाउंड किसके साथ ऐड होने वाला है, जिसके पास सिंगल बॉन्ड हो। अगर तुम डायरेक्ट ओ इसमें लगा दोगे, डायरेक्ट अगर कोई ओ इसमें लगा देता है तो वो तो खुद डबल बॉन्ड लेकर रखता है, तो डायरेक्ट इसमें ही ऐड होगा ही नहीं, ठीक। तो उसके लिए एक और बॉन्ड लेगा, जैसे कि यहाँ पे एक हाइड्रोजन रिमूव हुआ था अल्केन से, एक हाइड्रोजन रिमूव हुआ था, इसी के लिए वो सिंगल बॉन्ड आया था, ठीक है। जिससे अल्केन का फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N plus two होता है, ठीक है, जो कंप्लीट रहता है। तो यहाँ टू हाइड्रोजन में से एक हाइड्रोजन गायब करके क्या करता है कि एक बॉन्ड खुला छोड़ देता है कि उसके साथ कोई फंक्शनल ग्रुप आके ऐड हो जाए। तो यहाँ पे वही काम किया, लेकिन ऑक्सीजन उस पर इंक्लूड नहीं हो पाएगा, क्योंकि ऑक्सीजन का किस हमेशा किसके साथ रहता है, डबल बॉन्ड के साथ होता है, ऑक्सीजन डबल बॉन्ड के साथ होता है। तो यहाँ पे इसको अगर सिंगल बॉन्ड मिलेगा तो ये साथ में रह नहीं पाएगा। तो ये क्या करेगा कि एक और हाइड्रोजन खा जाएगा, एक और हाइड्रोजन खा जाएगा और डबल बॉन्ड हो जाएगा, एक और हाइड्रोजन खा जाएगा। तो ये जो ओ है वो किसके साथ इंक्लूडेड रहेगा, carbon के साथ। अभी तुरंत बताया, जो ओ है वो ओ है, देखो सिंगल बॉन्ड यहाँ ओ, ये carbon का चेन है, ठीक है, किसके साथ इंक्लूडेड रहेगा, carbon के साथ। अब ध्यान से देखो, अगर इसका हमको फॉर्मूला लिखना है तो एन के जगह पर अगर हम थ्री लिख दें, एन के जगह हम थ्री लिख ले, तो एन के जगह पर थ्री लिख दोगे कितना हो जाएगा, C three H six O हो जाएगा, C three H six O हो जाएगा। तो जब भी इसको स्ट्रक्चर बनाओ तो C three H six O बनाओगे, देखो यहाँ बना हुआ है शायद, हाँ यहाँ बना हुआ है, देखो इसका जब स्ट्रक्चर बनेगा तो ये ओ जो है ये हमेशा carbon के ही ऊपर रहेगा, ये ओ जो है हमेशा carbon के ऊपर रहेगा, तभी ये केटोन ग्रुप का हो जाएगा। इसका नेमिंग करोगे तो कितना हो जाएगा, प्रोप हो जाएगा, तीन के लिए प्रोप लगा दिए, ठीक, और केटोन ग्रुप का तो उसके पीछे क्या लगाते हैं, ए एन ई, तो प्रोपेनॉन हो जाएगा, एन ओ, जब प्रोपेन होता ना, देखो यहाँ प्रोपेन होता, एन ई होता, तो यहाँ ई हटा के ओ एन ई लगाना है, तो प्रोपेनॉन हो जाएगा, ठीक है, प्रोपेनॉन हो जाएगा। इसी को क्या बोलते हैं, एसिटिक, एसीटोन बोलते हैं, सॉरी, इसी को क्या बोलते हैं, एसीटोन। इसका शॉर्टकट नेम है, शॉर्टकट नेम नहीं, इसको क्या कहते हैं, जनरल नेम है एसीटोन। अब देखो केटोन ग्रुप हो गया मेरा खत्म। अब इसके बाद नेक्स्ट ग्रुप आने वाला है इसका, कार्बोक्सिलिक ग्रुप का, ठीक है। अब कार्बोक्सिलिक के ग्रुप के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। केटोन ग्रुप में यही सब है, नेमिंग करना है कैसे, यहाँ पे ओ को ध्यान में देख लो कि यहाँ डबल बॉन्ड के साथ रहेगा, और जब फॉर्मूला में हो जाएगा डायरेक्ट ये वाला उठा कर नहीं रखना है, यहाँ पे C N H two N और फिर ओ रखना है, तो इसके साथ ही नहीं रहेगा, ये ओ हमेशा किसके साथ रहेगा, इस सी के साथ रहेगा, ठीक है ना।
carbon
चलो अब चला जाए कार्बोक्सिलिक ग्रुप में, चला जाए कार्बोक्सिलिक ग्रुप, कार्बोक्सिलिक एसिड रहता है, कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप होता है, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसका फॉर्मूला होता है C O O H, C O O H.
H
अब इसका फॉर्मूला हो गया सी ओ ओ एच, ठीक। और इसका पीछे वाला जो नाम लोग ऐड करते आ रहे हैं, जिसमें अल्कोहल में ओ एच ऐड किए हैं, अल्डिहाइड में ए एल किए, केटोन में ओ एन ई किए, इसमें ओइक एसिड लगता है। पीछे क्या लगा देंगे, ओइक एसिड लगा देंगे, ठीक है, रिमूव करके ओइक एसिड लगा देंगे। अब ध्यान से देखो, कार्बोक्सिलिक ग्रुप में भी वही दिक्कत है जो अल्डिहाइड ग्रुप में था। अल्डिहाइड ग्रुप में क्या था कि उसमें जो था कि सी जो था वो काउंट होता था, सी जो था वो काउंट होता था, तो इसमें भी वही हाल है, सी इसमें काउंट होगा। तो अगर कोई हम फॉर्मूला लिखें C N H two N plus one, यहाँ सिंगल बॉन्ड दे दिए सी ओ एच, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड इसलिए हुआ क्योंकि देखो ये मैनेज कर लेगा, देखो कैसे मैनेज कर लेगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ लग जाएगा, यहाँ पे ओ आ जाएगा, यहाँ पे एच लग जाएगा, यहाँ देखो इसको हम तोड़ दिए, ठीक है। तो ये कंपाउंड एक सिंगल बॉन्ड छोड़ के है, इसीलिए इसके साथ ओ ऐड हो गया। उसमें जो केटोन का बात था वो, वो अकेले था, सिर्फ उसको डबल बॉन्ड चाहिए था, तो वो तभी जुड़ता था इसको यहाँ से उसको डबल बॉन्ड मिलने वाला था, ठीक है। इसको और इसमें सिर्फ सिंगल बॉन्ड खाली है, देखो सिंगल बॉन्ड खाली है, तो इस सिंगल बॉन्ड के साथ यहाँ पे ऐड हो जाएगा।
अब देखो इसका नेमिंग कैसे करेंगे, इसका नेमिंग कैसे करेंगे। एन के जगह पर अगर तुम कितना भी पुट कर दो उससे मतलब नहीं है। अगर एन के जगह पर मान लो वन ही पुट कर दे, ठीक है, या इसी पे सेट करो, यहाँ पे टू पुट कर दो, ठीक है। इनके जगह पर अगर टू पुट कर दो तो सी टू हो जाएगा, यहाँ चार एक पाँच हो जाएगा और सी ओ ओ एच हो जाएगा, ठीक है। तो इसका नेमिंग क्या कर सकते हो बोलो, इसका नेमिंग क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ carbon कितना है,
Two three
फिर वही तीनों ऐड करना है, तीन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, प्रोपे prop हो जाएगा।
prop
तीन carbon के लिए क्या लिखेंगे, prop.
prop
N बनता, प्रोपेन बनता, हाँ। ई हटा के क्या लगाना है, यहाँ ओइक एसिड लगाना है। ई हटा के क्या लगाना है, ओइक एसिड लगाना है। तो ओइक एसिड लगाना है तो प्रोपेनोइक एसिड, क्या हो जाएगा, प्रोपेनोइक, यहाँ पे गैप दे देना, प्रोपेनोइक एसिड हो जाएगा, ठीक है।
acid
अब इसका सबसे छोटा अगर मान लो, अगर छोटा का एग्जाम्पल लिया जाए इस पे C H three one put करता है, C H three C O H, ठीक है, C H three C O H, इसी को शायद एसिटिक एसिड कहते हैं शॉर्ट में, एसिटिक एसिड, ठीक है। अब देखो C H three C O H, ठीक, तो ये ध्यान से देखना, नंबर ऑफ carbon कितना है, दो गो है, तो दो के लिए क्या यूज़ करते हैं हम लोग, दो के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं,
two ethane
एक
इथ। तो क्या हो जाएगा इसका नाम, ethanoic acid, ethanoic acid, ethanoic acid नाम हो जाएगा, ठीक है।
eth ethanic oic acid.
तो कार्बोक्सिलिक के कंपाउंड में बस जो भी अल्काइल के साथ सी ओ एच के साथ जुटा हुआ है, ठीक है, उसका जो जिस तरह से बनाए हैं, नेमिंग करेंगे carbon का नंबर ऑफ carbon पे, उसका लिख लेंगे इथ मिथ बोट ब्यूट क्या है जो है, उसके बाद इसका जो नीचे पीछे जो लगाना था ओइक एसिड वो धर के लगा देंगे, काम खत्म, नेमिंग हो गया, ठीक है, नेमिंग हो गया। इसको देखो शॉर्ट में इसे भी लिख सकता है, सी कितना है, दो है, ठीक है, तो सी टू लिख सकता है, एच कितना है, तीन एक चार है, तो एच फोर लग सकता है, ओ लिख सकता है, आगे पीछे कर सकता है, कोई इससे दिक्कत नहीं है जब उसको सटा के लिखा जाए। अब हम लोग चले कार्बोक्सिलिक ग्रुप तक मेरा खत्म हो गया, ठीक है। तो फंक्शनल ग्रुप मेरा हो गया समाप्त, जिसमें कि हम लोग नेमिंग देखेंगे कि, कि अलग अलग ग्रुप का कंपाउंड हम लोग नेमिंग कैसे करते हैं। तो इसे क्वेश्चन बस इतना सा आएगा कि एक फॉर्मूला दे दिया जाएगा जिससे आपको उसका नाम लिखना पड़ेगा। जैसे मान लो कि अगर हम C two H five O H लिख दिए, C two H five O H लिख दिए, तो इसमें देखो क्या है कि इसमें क्या है कि ओ एच से तुम पकड़ लोगे कि भाई कौन से ग्रुप का है, अल्कोहल ग्रुप का है। तो इसका जब नेमिंग करने चलोगे तो ओ एच से अल्कोहल ग्रुप का भी बताएं पीछे क्या लगता है, ओ एल लगता है। अब ध्यान से देखना, नंबर ऑफ carbon कितना है, दो, तो दो को क्या बोलते हैं, इथ, ठीक है, तो इथानॉल, इथानॉल हो जाएगा, इथेनॉल हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देख लो, अगर हम लिखना चाहें, अगर हम लिख दें C H three C H O लिख दें, C H three C H O लिख दें, तो सी एच ओ को देख के पता चला कि कौन सा ग्रुप है, अल्डिहाइड ग्रुप है। तो अल्डिहाइड के ग्रुप के पीछे क्या लगता है, एल लगता है। सी एच थ्री है, क्या है, मिथाइल है, तो इसका लगता है मिथेन, मिथेनॉल हो जाएगा, मिथेनॉल हो जाएगा और मिथेनॉल हो जाएगा, मिथेनॉल हो जाएगा। अब ध्यान से देखो, तो ये हम लोग देख लिए कि फंक्शनल ग्रुप का नेमिंग कैसे करेंगे, फॉर्मूला से उसका नाम कैसे लिखेंगे, ये सब हो गया समाप्त।
तो आज हम लोग का फंक्शनल ग्रुप हो गया खत्म, ठीक है। अब फंक्शनल ग्रुप यही मेन है, यही इसी का नेमिंग इस चैप्टर में ज़्यादा मेन माना जाता है। अब इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि carbon कंपाउंड्स का केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, ठीक है, जिसमें कि सब्स्टिट्यूशन होगा, एडिशन रिएक्शंस होगा, ऑक्सीडेशंस होगा, और carbon कंपाउंड कुछ स्पेशल जो फंक्शनल ग्रुप का कंपाउंड्स है, इथानोइक एसिड और इथेनॉल, ये सब, उसका केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे कि उसमें क्या में यूज़ है और क्या क्या केमिकल प्रॉपर्टीज़ है, ठीक है। ये होगा आपके नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।